हेलो एवरीवन, हाँ जी, क्या हाल चाल सभी के? जी बताइए, ऑडियो वीडियो बताइए पहले तो, क्या सब कुछ परफेक्ट है? हाँ जी, मयंक, ईशान, सिद्धार्थ, कृष्णा, साहिल, अभिजीत, तरुण, आकाश, अक्षित, ओविवा, नमन, स्वाति, प्रेरणा, करण, आरुषि, विकास, विजय, विनीत, राहुल। हाँ जी, ऑडियो वीडियो ओके। तो चलिए फिर ऑडियो वीडियो ओके है तो शुरू करते हैं। Good evening, good evening. अच्छा, जल्दी से मैसेज भी मुझे भेज दो आप। जब ऑडियो वीडियो ओके के मैसेज आ गए तो इसके साथ साथ गुड इवनिंग। और आज कोशिश करिएगा रेगुलर मैसेज भेजते रहिए सो that हम क्लास की टेस्टिंग भी कर लें कि आपके पास हमारी ट्रांसमिशन, जो क्लास का ट्रांसमिशन हो रहा है वो प्रॉपर जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं CA final advanced auditing paper number three के मई 24 रेगुलर बैच को। तो आज सबसे पहले तो हम चर्चा करेंगे एडवांस AUDIT का सिलेबस क्या है, किस तरीके से आपको स्टडी करना है एंड कौन सी बुक्स आपको मिलेंगी, नोटिंग क्या करनी है एंड बहुत सारी चीजें जो आपके माइंड में चल रही होंगी उन सबको बताइए जी। शुरू करें, इजाजत है जी? जी सर, शुरू करें। चलो करते हैं शुरू। सबसे पहले हम बात करेंगे अपने सिलेबस की, फिर बात करेंगे बुक्स की, फिर बात करेंगे लेक्चर्स की। CA final advanced auditing paper, जिसका पूरा नाम है advanced auditing assurance and professional ethics, इस पेपर को हम जो इसके अंदर कंटेंट है प्राइमरीली तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक पार्ट है जो स्टैंडर्ड्स को कवर अप करता है। इंटरमीडिएट में आपने ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स पढ़े हुए हैं, फाइनल में भी आप auditing standard, standards on review engagement, assurance engagement and इसके अलावा related services, means engagement standard का जो पूरा बंच है वो हमें CA Final के अंदर पढ़ना है। देयर आफ्टर फिर कुछ चैप्टर ऐसे हैं जहां पर आप डिफरेंट एंटिटीज की AUDIT को पढ़ेंगे। जैसे इंटर में भी आपने audit of government companies, audit of proprietorship entity, partnership firm, hire purchasing company, leasing finance company, audit of banks, cooperative societies, बहुत सारी AUDIT पढ़ी है। फाइनल में आप प्राइमरीली तीन AUDIT पढ़ेंगे, banking companies, NBFC and PSU, public sector undertaking. फिर डिफरेंट काइंड ऑफ AUDIT जैसे due diligence, investigation, forensic accounting, internal audit, SDG audit या ईएसजी AUDIT, इस तरह की कुछ मिसलेनियस AUDIT है। तो ये हमारे सिलेबस का सेकंड पार्ट बनता है। पहला पार्ट क्या हो गया? स्टैंडर्ड्स। दूसरा पार्ट डिफरेंट एंटिटीज की AUDIT या डिफरेंट काइंड ऑफ AUDIT. और फिर आएगा हमारे सिलेबस का तीसरा एंड लास्ट पार्ट जिसका नाम है प्रोफेशनल एथिक्स का। तो मैं आज लेक्चर की शुरुआत सिलेबस के साथ ही कर रहा हूं, जिसमें आपको सिलेबस के अंदर पता चलेगा कि हम अपने सिलेबस में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर अप करने वाले हैं। ये आपका सिलेबस है जिस जहां पर ऑब्जेक्टिव क्या है, to gain the ability to analyse. ध्यान दीजिएगा सिलेबस के ऑब्जेक्टिव के ऊपर। You are required to gain the ability to analyse current auditing practices and procedure, जिसके बेसिस पर आपको इन कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करना है in different kinds of engagements. So दो चीजें हैं जिसके ऊपर आपका फोकस रहना चाहिए, एनालिसिस एंड एप्लीकेशन। सिर्फ डायरेक्ट थ्योरी लर्न करने से बात नहीं बनेगी, आपको सिचुएशन को एनालाइज करना आना चाहिए and based upon that analysis you need to apply the auditing concept, auditing standard in that particular situation. You need to develop the ability to solve the cases relating to audit engagement. इसका मतलब है आपका पेपर प्रैक्टिकल बेस्ड ज्यादा होगा इंस्टेड ऑफ थ्योरी बेस्ड।
दो चीजें हैं, आप जब एक सब्जेक्ट को पढ़ते हैं तो आप मान कर चलते हैं ये न्यूमेरिकल पेपर है, ये थ्योरेटिकल पेपर है, लेकिन न्यूमेरिकल एंड थ्योरेटिकल के बीच में प्रैक्टिकल है। AUDIT का पेपर न्यूमेरिकल बेस नहीं है, बट वो थ्योरेटिकल पेपर भी नहीं है, rather it is a practical paper जहां पर आपको कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई कराना होगा इन द वेरियस सिचुएशंस। जब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेंगे और आप अपनी खुद की प्रैक्टिस स्टार्ट करेंगे तो हर दिन आपके पास क्लाइंट्स आएंगे अपनी तरह तरह की प्रॉब्लम्स को लेकर। तो उन प्रॉब्लम्स में जो basically accounting, law, finance, taxation से रिलेटेड होंगी, आपको लॉ के प्रोविजंस को, स्टैंडर्ड्स को अप्लाई करके क्लाइंट्स को सॉल्यूशन प्रोवाइड करना है। तो वही चीज यहां पर भी आपके पेपर के अंदर भी आपको नजर आएंगी, आपको डिफरेंट सिचुएशंस दी जाएंगी, उन सिचुएशंस में आपको कॉन्सेप्ट को अप्लाई कराकर अपने आंसर को लिखना होगा। तो यदि आप ये मानकर चल रहे हैं कि ये एक थ्योरेटिकल पेपर है तो इस चीज को माइंड से हटाइए, ये ज्यादा प्रैक्टिकल है, थोड़ा सा थोड़ा सा तो मैं कहूंगा थ्योरेटिकल है। दो चार पांच क्वेश्चन तो आपको थ्योरेटिकल नजर आएंगे डायरेक्ट थ्योरी के। अब देखते हैं सिलेबस को। चैप्टर वन क्वालिटी कंट्रोल का, जिसमें आप दो स्टैंडर्ड्स कवर अप करेंगे, S Q C one and S A two hundred twenty. Chapter number two general auditing principle and auditor responsibilities, इसमें आप 240, 250, 260, 299 एंड 402 पांच स्टैंडर्ड्स को कवर अप करेंगे। एंड एक चीज सिलेबस की बहुत ध्यान से देखिएगा, content of SA 200, 210 and 230 syllabus में ही लिखा है it is covered in depth at intermediate level. जो आईसीएआई ने स्टडी मटेरियल रिलीज किया हुआ है CA Final के सिलेबस का, उसमें इन तीनों स्टैंडर्ड का कंटेंट आपको नहीं मिलेगा। रीजन, सिलेबस में ही लिख दिया कि इंटरमीडिएट पर कवर किया गया है। लेकिन एक मेन चीज है जिसके ऊपर आपको ध्यान देना होगा, application of these standards may be discussed in the form of case study at final. So बेशक CA Final के स्टडी मटेरियल में 200, 210, 230 आपको नहीं मिलेंगे, बट इनके क्वेश्चंस आपको मिल सकते हैं। एक बात चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है audit planning execution and audit planning strategy and execution. इसमें आप S A 300, 450, 520, 540, 610 and 620 इन स्टैंडर्ड्स को कवर करेंगे। 300 का भी थोड़ा सा पार्ट ही आपको स्टडी मटेरियल में मिलेगा। यहां पर अगेन उन्होंने कहा है application part of SA 300 may be discussed in the form of case study at final level. Chapter number 4, इसके अंदर इंटरनल कंट्रोल को कवर किया गया है, 265 को कवर किया गया है, 330 को कवर किया गया है और 315 और 320 के लिए कह दिया गया इंटरमीडिएट में पढ़ रखे हैं। चैप्टर 5 AUDIT एविडेंस 500, 501, 505, 510, 530 एंड 550। 6 स्टैंडर्ड है जिसके बारे में अगेन इंस्टीट्यूट ने डिटेल कवर नहीं की है स्टडी मटेरियल में। चैप्टर नंबर 6 जिसमें 3 स्टैंडर्ड हैं, 560, 570, 580। अगेन वही बात कि इंटरमीडिएट में पढ़ाए हो, फाइनल में हम इनके एप्लीकेशन पर केस स्टडी पूछ सकते हैं आपसे। तो क्वेश्चन है, क्या ये 6 plus 3 plus 2, 6 plus 3, 9 plus 2, 11, 11 plus 1, 12, 12 plus 3, 15, क्या ये 15 स्टैंडर्ड्स, 15 स्टैंडर्ड्स हमें कवर करने हैं या नहीं करने, बताएं जी। इनके ऊपर इंस्टीट्यूट ने सिलेबस में लिखा है कि इंटरमीडिएट में डिटेल्ड इन डेप्थ कवर कर चुके हो, फाइनल लेवल पर हम इनके एप्लीकेशन पार्ट के ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं जी, तो कवर करने पड़ेंगे, कवर करने पड़ेंगे। ठीक, बेशक इंटरमीडिएट के हैं ये स्टैंडर्ड, लेकिन फाइनल लेवल पर भी आपको इनको कवर करना पड़ेगा। ठीक, चलिए चैप्टर 7 के अंदर 700 की पूरी की पूरी सीरीज डाली गई है, बट इंटरेस्टिंग है यहां पर इन्होंने इस चैप्टर के स्टडी मटेरियल में कंपनीज एक्ट 2013 और कारो, इनके अंदर जो रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट है ऑडिटर की उसको भी डाल दिया। अब वही चीज है कि सिलेबस में नहीं लिखा लेकिन स्टडी मटेरियल में डाल दिया, तो बताओ इनको भी कवर करना पड़ेगा? यस, इसको भी कवर करना पड़ेगा। सो देखिए, नंबर एक, जो सिलेबस में लिखा स्टडी मटेरियल में नहीं दिया उसको भी कवर करना है। नंबर दो, जो स्टडी मटेरियल में नहीं दिया लेकिन सिलेबस में लिखा है वो भी कवर करना पड़ेगा। तो हर एक तरीके से आपको चीजों को देखना है। सिलेबस में है तब तो कवर करना ही है, सिलेबस में नहीं लिखा गया, स्टडी मटेरियल में उसका कंटेंट दिया गया तो भी कवर करना है। तो जैसे कंपनी एक्ट की रिपोर्टिंग और कारो की रिपोर्टिंग सिलेबस में नहीं लिखी क्योंकि स्टडी मटेरियल ने कवर कर ली है, तो हमें यह भी कवर करनी है, आप नहीं छोड़ सकते इसको। चैप्टर नंबर एट, इसके अंदर 800 सीरीज के तीन स्टैंडर्ड को कवर किया गया है, ये आपके लिए नए हैं। चैप्टर सेवन तक के स्टैंडर्ड्स आपने इंटरमीडिएट में किसी ना किसी फॉर्म में पढ़ रखे हैं, थोड़ा या ज्यादा। लेकिन चैप्टर एट, नाइन, टेन, इलेवन, ये जो चार चैप्टर के अंदर स्टैंडर्ड्स हैं आपके, 800 की सीरीज, 4000 की सीरीज, 2000 की सीरीज के दो स्टैंडर्ड, 3000 की सीरीज के तीन स्टैंडर्ड, तो ये दस स्टैंडर्ड ये आपके लिए है पूरी तरह से नए स्टैंडर्ड। तो ये है आपके सिलेबस का फर्स्ट पार्ट, चैप्टर नंबर वन से लेकर इलेवन, जो किस पर बेस्ड है? स्टैंडर्ड्स के ऊपर। तो आपको आपका जो कंटेंट मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा हमारी तरफ से, उसके अंदर स्टैंडर्ड का कोई अलग चैप्टर नहीं बनाया हुआ, रादर स्टैंडर्ड को ग्यारह चैप्टर में कवर अप किया गया है, इलेवन चैप्टर्स के अंदर। जैसे स्टडी मटेरियल बना है वैसे ही हमने भी आपको अपना कंटेंट अवेलेबल करवाया है, सेम मैनर। अब आगे बढ़ते हैं।
चैप्टर नंबर 12 से लेकर चैप्टर नंबर 18, यह है आपके सिलेबस का दूसरा पार्ट, जिसमें हम डिस्कशन करेंगे digital audit, group audit, bank audit, audit of NBFC, audit of PSU, internal audit, due diligence, investigation, forensic accounting, sustainable development goal, ESG assurance. ये डिफरेंट काइंड्स की AUDIT है जो आपके सिलेबस का पार्ट नंबर 2 है। आगे बढ़ते हैं, ये है आपके सिलेबस का part number 3, that is professional ethics and liabilities of auditor, जिसके अंदर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949 के डिटेल्ड प्रोविजंस पढ़ने वाले हैं जो सीए की प्रैक्टिस से रिलेटेड है। इसमें आप आईसीएआई का कोड ऑफ एथिक्स भी कवर अप करेंगे, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के बारे में भी पढ़ेंगे, थ्रेट्स के बारे में पढ़ेंगे एंड चार्टर्ड अकाउंटेंट रेगुलेशंस को भी डिस्कस किया जाएगा। तो सिलेबस के कितने पार्ट हैं बताइए, कितने पार्ट में हमने सिलेबस को डिवाइड किया? तीन पार्ट के अंदर। पार्ट 1 स्टैंडर्ड्स का, part 2 different types of audit and audit of different entities, and part number 3 professional ethics का। आप लोगों ने रेगुलर बैच ज्वाइन किया है, दैट मींस आप सब्जेक्ट को कॉन्सेप्चुअली एंड डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है। तो हम डिटेल में इस पूरे सब्जेक्ट को स्टडी करेंगे, but at the same time एक चीज और ध्यान रखिएगा, कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपको उस कॉन्सेप्ट की एप्लीकेशन को भी कवर अप करना है, ताकि आप उस कॉन्सेप्ट की एप्लीकेशन को अप्लाई करके डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर कैसे आपको एक कॉन्सेप्ट को एक सिचुएशन में अप्लाई करना है उसकी प्रैक्टिस भी कर सकें, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चंस तो वैसे ही आने हैं, प्रैक्टिकल बेस्ड, राइट। तो अब सिलेबस को मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। इसके बाद अब बात आ जाती है सर बुक्स की। तो मैं आपको थोड़ा सा बुक्स के बारे में बताता हूं। सिलेबस की डिस्कशन आ गई हमारी। नंबर 2 पर बुक्स की डिस्कशन कर रहे हैं आप। आपके पास दो तरह का कंटेंट है।
आईसीएआई का कंटेंट। आईसीएआई के कंटेंट में आपको मिलता है स्टडी मटेरियल, इंस्टीट्यूट की डिफरेंट टाइम्स की revision test papers, mock test papers and past exams के पेपर्स। ये आईसीएआई का डिटेल्ड कंटेंट है, plus practice questions on board of studies portal. दूसरा कंटेंट आपके पास अवेलेबल होता है एक ऑथर का या एक टीचर का या एक फैकल्टी का, जिससे भी आप क्लास ले रहे हैं उसका, या फिर मार्केट में बहुत सारा अवेलेबल है और खासतौर से यूट्यूब के ऊपर। उसके अंदर भी आपको एक कॉन्सेप्चुअल मटेरियल जिसको आप मेन बुक का नाम दे दें, एक क्वेश्चन बैंक, एमसीक्यूज, कॉन्सेप्चुअल मटेरियल जो हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे मेन बुक, मेन बुक इसके अंदर आईसीएआई के स्टडी मटेरियल की अकॉर्डिंग जो कॉन्सेप्ट अरेंज किए गए हैं, जिस सीक्वेंस में अरेंज किए गए हैं, उसी सीक्वेंस में आपको हमारा ये मेन बुक का कंटेंट मिलेगा। मैं आपको एक चैप्टर दिखाता हूं मेन बुक का। आज हम चैप्टर 19 से शुरुआत करने वाले हैं, part number 3, professional ethics and liabilities of auditor. जो कंटेंट हम आपको अवेलेबल करा रहे हैं वो एक टेबुलर फॉर्म में मेन कंटेंट अवेलेबल है। जैसे पहला topic, overview of code of ethics and schedules of chartered accountant act 1949। Thereafter fundamental principles 19.2, फिर 19.3 topic threats, evaluation of threats and safeguards. Fourth topic, non-compliance with law and regulation. Fifth topic, membership of the institute. इस तरह से ये चैप्टर आगे बढ़ता जाएगा। अब आईसीएआई का स्टडी मटेरियल भी मैं आपको साथ ही दिखा देता हूं। आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में भी कंटेंट इसी तरह से आपको अरेंज मिलता है। चैप्टर का ओवरव्यू, इंट्रोडक्शन, code of ethics, overview of code of ethics, फिर फंडामेंटल प्रिंसिपल्स, वही पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स आएंगे सारे के सारे। Thereafter threats, evaluation of threats and safeguards, फिर non compliance with law and regulation. जिस तरीके से आईसीएआई का स्टडी मटेरियल चल रहा है, जिस सीक्वेंस में, कोशिश की है कि हम अपनी मेन बुक को उसी सीक्वेंस के अंदर रखें। कुछ जगह पर जहां पर ज्यादा ही जरूरत महसूस हुई कि नहीं ये टॉपिक आपस में लिंक नहीं हो रहे, तो वहां पर थोड़ा बहुत आगे पीछे किया गया होगा। अदरवाइज पूरी तरह से कोशिश यही है आईसीएआई के स्टडी मटेरियल की सीक्वेंस को ही फॉलो किया जाए। नाउ इसके बाद आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में आप देखेंगे चैप्टर के लास्ट में जाकर, चैप्टर के बीच में भी कुछ इलस्ट्रेशंस हैं बीच बीच में, और फिर चैप्टर के एंड में तो बड़े सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। ये फिर लास्ट में आ गए टेस्ट योर नॉलेज के क्वेश्चंस। बीच में कुछ एमसीक्यूज भी मिलते हैं आपको, थ्योरेटिकल क्वेश्चन एमसीक्यू नहीं डाले हुए आईसीएआई ने इस चैप्टर के अंदर नहीं डाल रखे। प्लस आईसीएआई बड़े लिमिटेड क्वेश्चन है जो स्टडी मटेरियल में डालता है, लेकिन उसके बहुत सारे क्वेश्चन आरटीपीज के अंदर, एमटीपीज के अंदर, एग्जाम में पूछे जाते हैं। दूसरी प्रॉब्लम क्या है क्वेश्चंस की? ये पहली प्रॉब्लम तो क्या हो गई, स्टडी मटेरियल में नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत कम है। दूसरी प्रॉब्लम, जो क्वेश्चन दिए गए हैं वो टॉपिक वाइज अरेंज्ड नहीं है। हम आपको जो क्वेश्चन बैंक अवेलेबल करवाएंगे, अब मैं आपको दिखाता हूं क्वेश्चन बैंक। जो क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगा उसके अंदर क्वेश्चंस टॉपिक वाइज अरेंज्ड है। जैसे first topic fundamental principle, threats and NOC LAR, इसके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। कौन सा क्वेश्चन किस एग्जाम में आया है, कितने मार्क्स का आया है, वो साथ में लिखा हुआ होगा।
May 19 5 marks, January 21 5 marks, November 22 5 marks, May 23 5 marks. इस तरह से ये क्वेश्चंस चलते हैं। फिर दूसरा टॉपिक शुरू हो जाता है, एमटीपी के क्वेश्चन, आरटीपी के क्वेश्चन, एग्जाम के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस आपको इस बुक के अंदर मिलेंगे, टॉपिक वाइज अरेंज्ड होंगे और साथ में किस अटेम्प्ट के अंदर पूछा गया है, किस आरटीपी में पूछा गया है, किस मॉक टेस्ट पेपर में पूछा गया है, वो भी सब लिखा हुआ होगा। सो क्वेश्चन बैंक आपको एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक मिलेगा जिसके अंदर आज की डेट तक के जितने क्वेश्चंस हैं टॉपिक वाइज आपको अरेंज मिलते हैं। फिर एमसीक्यू की बात कर लेते हैं। आपको एमसीक्यू मिलेंगे। एमसीक्यू दो तरीके से पूछे जाते हैं, एक तो है इंडिविजुअल, एक एक सिंगल एमसीक्यूज, दूसरे है आपको मिलते हैं एमसीक्यूज के अंदर इंटीग्रेटेड केस स्टडीज, जिसमें एक केस दिया हुआ होता है और उस केस के बेस पर नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए होते हैं। ठीक, ये एमसीक्यूज अगेन आरटीपीज, एमटीपीज प्लस जो आईसीएआई का नॉलेज पोर्टल है बोर्ड ऑफ स्टडीज का, उस बोर्ड ऑफ स्टडीज के नॉलेज पोर्टल पर प्रैक्टिस के क्वेश्चंस डले हुए हैं काफी सारे। उन सारे क्वेश्चंस को कवर अप किया गया है विद अपडेटेड एकेडमिक कंटेंट, कि जहां पर अमेंडमेंट आ गई, कुछ जगह पर आईसीएआई ने अपने कंटेंट को अपडेट नहीं किया। मान लो दो साल पहले की आरटीपी है तो आरटीपी दो साल पहले की तो आईसीएआई चेंज नहीं करेगा, बट हम उन क्वेश्चंस को क्वेश्चन बैंक में कवर कर रहे हैं विद लेटेस्ट अमेंडमेंट, और उसके नए आंसर क्या बनते हैं वो आपको अपडेटेड इस क्वेश्चन बैंक के अंदर मिलते हैं। तो आपके पास एक कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस का भी as well as multiple choice questions का भी। तो हम जो चर्चा कर रहे थे आपके साथ बुक्स की, तो आपको एक तो मिलेगा कॉन्सेप्चुअल मटेरियल, एक आपको मिलेगा क्वेश्चन बैंक एमसीक्यू, और साथ ही आपको एक और बुक मिलेगी रेफरेंसर के नाम से फॉर क्विक रिवीजन, जिसके अंदर 120 चार्ट हैं और उसके अंदर पूरा syllabus as such summarise form में कवर अप किया गया है क्विक रिवीजन के पर्पस के। आई होप शायद ये बुक्स आपको ऑलरेडी मिल चुकी होंगी, मेन बुक भी, क्वेश्चन बैंक भी एंड रेफरेंसर भी।
राइट। तो अब आपका क्वेश्चन अराइज होगा, सर इतने सारी बुक्स में से कैसे पढ़ना है? आईसीएआई का मटेरियल आपके लिए काम करेगा रेफरेंस का। जहां पर भी आपको लगता है कि मेन बुक के अंदर कंटेंट कम है और आप उस टॉपिक पर ज्यादा इन डेप्थ नॉलेज लेना चाहते हैं, go for the study material. But ऐसा रेयर चांस होगा क्योंकि हमने अपने मेन बुक को भी बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से तैयार किया हुआ है, इसको समराइज बहुत कम किया हुआ है, बहुत कम। ऑब्जेक्टिव क्या था? जब आप रेगुलर बैच को ज्वाइन कर रहे हैं तो डिटेल्ड स्टडी करो ना। हाँ, समरी करनी है आपको, आप कहते हैं नहीं नहीं नहीं, मैं वैसे तो रेगुलर बैच करना चाहते हैं लेकिन बहुत ज्यादा पढ़ना भी नहीं चाहते, क्लास में आप जितना करा दोगे उतना करेंगे, उसके बाद हमारे पास टाइम नहीं है पढ़ने का बहुत ज्यादा, तो ठीक है मैं आपको समरी भी दे रहा हूं साथ ही, that is referencer for quick revision. जितना एग्जाम रिलेटेड पोर्शन है काफी हद तक to a greater extent referencer में कवर अप है। सो रेफरेंसर आपकी रिवीजन के लिए है, क्वेश्चन बैंक एंड एमसीक्यूज ये आपकी रेगुलर प्रैक्टिस के लिए है, और मेन बुक ये आपकी रेगुलर स्टडी के लिए है along with classes. So I hope कि बुक्स को लेकर मैंने आपके डाउट जो भी होंगे मन में उनको क्लियर किया होगा कि किस बुक को आपको कैसे यूज करना है। मेन बुक को आपको यूज करना है for regular study along with classes. Question bank भी रेगुलर यूज होगा आपका प्रैक्टिस के लिए, और रेफरेंसर आपका यूज होगा फॉर द रिवीजन पर्पसेस। ये बात हो गई बुक्स की। अब चलते हैं आगे। नंबर ऑफ लेक्चर्स कितने होंगे सर, क्लासेस का शेड्यूल क्या रहने वाला है, कितने लाइव लेक्चर्स होंगे, कितने रिकॉर्डिंग होंगे, रिकॉर्डिंग है तो वो कौन से बैच की है। अप्रोक्सीमेट 54 लेक्चर्स।
कुछ लाइव, कुछ pre recordings of February 24 batch. That means जो रिकॉर्डिंग्स हैं वो पुरानी नहीं है, नए सिलेबस के अंदर ही जो फरवरी में बैच लिया था उसकी मिलेंगी। लाइव क्लास होगी तो उसका शेड्यूल क्या रहेगा, Monday to Friday 5:30 to 8:30। And even Jin students ने गूगल ड्राइव बैच लिया है, आज तो पहली क्लास देख रहे होंगे गूगल ड्राइव वाले, तो गूगल ड्राइव वाले बच्चों के लिए भी लाइव की ऑप्शन है। आप इस टाइम के ऊपर 5:30 टू 8:30 पर लाइव स्ट्रीमिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं जिन बच्चों ने गूगल ड्राइव बैच ऑप्ट कर रखा है। तो आपके पास रिकॉर्डिंग की ऑप्शन भी है और लाइव की ऑप्शन भी है। और जिन्होंने लाइव ले रखा है वो लाइव तो देख ही रहे हैं, उनके पास गूगल ड्राइव का पूरा बैकअप रहेगा, पूरा बैकअप रहेगा। हर क्लास का बैकअप आपको गूगल ड्राइव पर अवेलेबल। अच्छा, इसका ना मैं एक आपको डिटेल्ड लेक्चर प्लान भी दिखा देता हूं। टेंटेटिव है वो, बनाया हुआ है। चैप्टर 1, उसके हमारे कौन-कौन से लेक्चर होंगे, किस किस टॉपिक के ऊपर। चैप्टर 2, 3, 4, 5, 6, कौन टोटल नंबर ऑफ लेक्चर्स 54। ये सारे के सारे हमारे चैप्टर्स आ गए इसमें, ये टॉपिक्स आ गए। कौन से लाइव लेक्चर्स हैं, चैप्टर 1 पूरा लाइव है, जो नए स्टैंडर्ड्स के लेक्चर हैं सारे, चैप्टर 8, 9, 10, 11 वो सारे लाइव हैं। Consolidated financial statements, group audit एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो लाइव होगा। प्रोफेशनल एथिक्स के सारे लेक्चर्स हमारे लाइव। सो अराउंड 24 सेशंस हैं जो लाइव होने वाले, 24 सेशंस, और बाकी की क्लासेस आपकी रिकॉर्डिंग्स हैं। ये एक टेंटेटिव लेक्चर प्लान जी। यहां तक की चीजों में आपके माइंड में कोई डाउट है तो बताइए जी।
हाँ जी, यहां तक कोई भी संशय, कोई डाउट किसी भी तरह का आपके माइंड के अंदर है तो। हाँ रोहित क्या कह रहे हैं, टेस्ट होंगे क्या? हम टेस्ट रेगुलर बेसिस पर कंडक्ट करेंगे और वो टेस्ट मोस्ट प्रोबेबली संडे को शेड्यूल्ड होंगे। लाइव बैचेस वाले तो संडे के अकॉर्डिंगली अपने टेस्ट को प्लान कर सकते हैं। गूगल ड्राइव वाले बच्चे भी कोशिश करें कि अपने शेड्यूल के अकॉर्डिंग जैसे जैसे चैप्टर पूरा हो रहा है, जैसे हम लाइव में टेस्ट ले रहे हैं चैप्टर पूरा होने के बाद वो भी टेस्ट को दें। तो टेस्ट जो है वो रेगुलर बेसिस के ऊपर कंडक्ट होंगे और आपको इंश्योर करना है कि आप टेस्ट के अंदर अपनी अटेंडेंस को इंश्योर करें कि आप हर एक टेस्ट को दें। राइट विकास जी, रूपाली बिल्कुल रेगुलर एवरी संडे हो सकता है एक दो संडे स्किप हो जाए, वो सिलेबस के ऊपर डिपेंड करेगा कितना पार्ट कंप्लीट हो चुका है। तो ये हमारी चर्चा हो गई सिलेबस की, बुक्स की, नंबर ऑफ लेक्चर्स की। तो चलें जी अब आगे बढ़े। टेस्ट की भी बात कर ली हमने आपके साथ वीकली बेसिस पर, और बाकी जैसे जैसे बैच में आगे बढ़ेंगे वह जैसे जैसे आपके डाउट आते जाएंगे वो डाउट आप क्लास में, लाइव क्लास में मुझसे पूछ सकते हैं। और इवन जो गू- <coughs> जो गूगल ड्राइव के स्टूडेंट्स हैं वो भी आप मुझे व्हाट्सएप करके नंबर आपके पास आया होगा, जिस ईमेल के थ्रू आपको गूगल ड्राइव का लिंक मिला है, एक सपोर्ट मेल आई होगी आपको, उसके अंदर आपको नंबर भी मिला होगा कि किस नंबर पर आप मुझसे डाउट ले सकते हैं। एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी आया होगा। क्लासेस से रिलेटेड कोई भी अपडेट है हम उस ग्रुप में आपके साथ शेयर करेंगे। चलो, मैंने अब आपको क्वेश्चन बैंक, एमसीक्यू, आईसीएआई का study material, syllabus, main book, लगभग सब कुछ दिखा दिया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने सिलेबस के सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर के साथ। चैप्टर का नाम है <clears throat> Professional ethics and liabilities of auditor. Note करना है जी राजीव, नोट करना चाहिए आपको। वैसे सारी चीजें बुक के अंदर गिवन है, क्वेश्चन बैंक में गिवन है, मेन बुक में गिवन है, आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में गिवन है, बट स्टिल नोटिंग से कुछ चीजें माइंड में अच्छी तरह से रिटेन हो जाती है। तो मेरी कोशिश भी ये रहती है कि हर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को मैं नोट कराऊं आपको, बेशक वो बुक के अंदर गिवन है रेगुलर बैच के अंदर। फास्ट ट्रैक में तो क्योंकि जल्दी होती है हम नहीं कराते नोटिंग, बट रेगुलर बैच आपने ज्वाइन किया है, दैट मींस आप चीजों को डिटेल में स्टडी करना चाहते हैं, अपनी नॉलेज को एनहांस करना चाहते हैं, तो जो नॉलेज आप बढ़ा रहे हैं उसको रिटेन करने के लिए रिटन प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो कोशिश होगी हमारी कि हम क्लास के दौरान जितने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं उनको नोट करके भी चलें, बेशक वो बुक्स के अंदर ऑलरेडी गिवन है, राइट। चलिए चैप्टर 19 प्रोफेशनल एथिक्स का मैं आपको सबसे पहले तो दिखाता हूं सिलेबस। आईसीएआई क्या कहना चाहता है इसके अंदर, सिलेबस में क्या-क्या चीजें दी गई है। Introduction of code of ethics as per IESBA, International Ethical Standard Board and Code of Ethics with reference to the special provisions of Chartered Accountant Act 1949. तो सबसे पहली चीज तो फोकस है हमारा किसके ऊपर, कोड ऑफ एथिक्स की इंट्रोडक्शन पर। Thereafter application of fundamental principles, फिर आएगा application of threats, evaluation of threats, addressing the threats, safeguards, conceptual framework. ये जो सिलेबस का इतना सारा पार्ट है ना, ये सारा आज कवर कर लेंगे, ये सारा आज कवर कर लेंगे क्योंकि ये ओवरव्यू की तरह से कवर करना है। हाँ, उसके बाद लगेगा टाइम सारा का सारा, लगभग सात आठ लेक्चर जो लगेंगे वो है इस एक छोटी सी लाइन के ऊपर, और ये लाइन है important provisions of Chartered Accountant Act 1949 and Chartered Accountant Regulations 1988। इसके ऊपर हमारा रिमेनिंग टाइम लगने। अच्छा, जरा जल्दी से एक चीज बताओ, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? हाँ जी बताइए, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? जी स्वाति, मयंक, ईशान, सिद्धार्थ, संगीता, कृष्णा, साहिल, कैसर, तरुण, सीए बनने के लिए क्या-क्या करना पड़ता है? बहुत कुछ, बहुत कुछ कर लिया आपने, बहुत कुछ। फाउंडेशन कर ली, इंटर कर ली, फाइनल कर ली, हार्ड वर्क तो सबके साथ करना पड़ेगा, प्लस जितनी भी दुनिया जहां की ट्रेनिंग है, आर्टिकलशिप की, आईटी की, जीएमसीएस की, सॉफ्ट स्किल्स की, सब कर लिया, एग्जाम भी पास कर लिए। सीए बनने के बाद आप बन जाते हैं इंस्टीट्यूट के associate member. Associate member five years की कॉन्टिन्यूअस प्रैक्टिस के बाद, फाइव इयर्स, जब आप पांच साल कॉन्टिन्यूअसली सीए की प्रैक्टिस कर लेते हैं या उसके इक्विवेलेंट एक्सपीरियंस सर्विस में पोजेस कर लेते हैं, तो क्या बन जाएंगे आप? Senior member, that is fellow member. Membership चाहे एसोसिएट है या मेंबरशिप फेलो है, इन पर्सन्स के पास चॉइस क्या है ऑक्यूपेशन को लेकर? ऑक्यूपेशन को लेकर ये अपनी खुद की प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं, ये सर्विस सेक्टर में जा सकते हैं, ये किसी भी और अदर एक्टिविटी में अपने आप को एंगेज कर सकते हैं। Is it और not? Either in practice, service, other activity. But एक क्वेश्चन है बड़ा सिंपल सा, और वो है कि चार साल, पांच साल, छह साल जब तक स्टूडेंट लाइफ के अंदर थे तब तो हम एग्जाम पास करने के लिए आईसीएआई से जुड़े हुए थे, हम ट्रेनिंग कर रहे थे, बहुत सारी चीजें हैं जो हमने की। बट जब हम सीए बन गए तो क्या उसके बाद भी हमारा कंडक्ट, हमारा कंडक्ट आईसीएआई के थ्रू रेगुलेटेड है क्या? How ICAI regulate our conduct? किस तरीके से आईसीएआई हमारे कंडक्ट को रेगुलेट करेगा when we become a chartered accountant? चाहे हम सर्विस में हैं या हम प्रैक्टिस में हैं या हम किसी और एक्टिविटी में भी एंगेज्ड है, जैसे हम teaching एक्टिविटी में एंगेज्ड है, कुछ पर्सन्स हैं जो बिजनेस के अंदर एंगेज्ड है, कुछ पर्सन है जिन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन कर रखी है। तो क्या चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद if we are registered either as a associate member और a fellow member of the institute, तो क्या इंस्टीट्यूट हमारे कंडक्ट को रेगुलेट करता है, मॉनिटर करता है? जिसका जवाब है यस। इसके लिए एक कोड ऑफ एथिक्स बनाया गया है for members who are in practice, for members who are in service and for all members whether in practice और not, whether in service और नॉट। तो आप कौन-कौन से फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं जिनको आपको फॉलो करना है, आपका कोड ऑफ कंडक्ट क्या होना चाहिए प्रैक्टिस के दौरान, सर्विस के दौरान एंड अदर एक्टिविटीज के दौरान। तो ये सब बातें कहां पर लिखी गई हैं? ये सब बातें लिखी गई हैं कोड ऑफ एथिक्स। तो मैं आज आपको कोड ऑफ एथिक्स ही दिखाता हूं। आप सीए बन चुके हैं ये मान लीजिए, बस लास्ट स्टेज के ऊपर हैं और बड़े अच्छे नंबरों से आप पास होंगे। एक डिटर्मिनेशन के साथ आप इस कोड ऑफ एथिक्स को देखेंगे। जैसे एक पॉलिटिशियन भारत के संविधान की शपथ लेता है, उसी तरह से आपको भी कोड ऑफ एथिक्स की शपथ ही लेनी है कि इसके अंदर जो लिखा गया है आपको उसका पालन करना है। अब इसमें क्या-क्या बातें लिखी गई हैं मैं आपको वो दिखाता हूं।
इस कोड ऑफ एथिक्स के मेन चार पार्ट हैं। पार्ट नंबर वन ये कहता है complying with the code. Every professional accountant is required to ensure compliance with the code of ethics. Every professional accountant, whether in service or in practice or otherwise. Every professional accountant is required to comply with the fundamental principles. अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं तो जवाब दोगे क्या? अब आपके माइंड में आ गया सर क्वेश्चन क्या है, तो बेटा मेरा क्वेश्चन है, आपने पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को पढ़ा हुआ है इंटरमीडिएट में, जरा उनके नाम बता दो। फाइव फंडामेंटल प्रिंसिपल्स याद हैं जी? राधिका, साक्षी, प्रफुल्ल, स्वप्निल, आतिश, सुमित जी बेटा नाम, पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल के नाम। राइट, एक आया सर इंटीग्रिटी, दूसरा आया ऑब्जेक्टिविटी, तीसरा right PCDC, fourth PB professional behaviour, एक बच गया वो बता दो जरा जल्दी से, एक बच गया। Integrity, objectivity, professional competency and due care, professional behaviour, पांचवा। नहीं नहीं कृष्णा, इंडिपेंडेंस नहीं, डिसिप्लिन, सब डिसिप्लिन का ही पार्ट है। हम्म जी प्रियांशु बिल्कुल सही जवाब, कॉन्फिडेंशियलिटी, कॉन्फिडेंशियलिटी। तो पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स का कंप्लायंस करना है, और यदि इनका कंप्लायंस नहीं होता या कोई थ्रेट्स आपके सामने आते हैं, कौन कौन से वो थ्रेट्स हैं, how to evaluate these threats, how to address the threats, what are the safeguards to be applied to remove these threats, ये पढ़ा था ना इंटरमीडिएट के अंदर, पांच थ्रेट्स कौन कौन से, अब इनके नाम बताओ जरा, पांच थ्रेट्स के नाम।
हाँ जी, देवल, अभिषेक, अच्छा कृष्णा ने बहुत जल्दी बताए। इनडिपेंड, पहला सेल्फ इंटरेस्ट, बिल्कुल ठीक। एक बताया एडवोकेसी, ये भी ठीक है। तीसरा सेल्फ रिव्यू, बिल्कुल ठीक। फोर्थ, बच्चे सोच रहे होंगे सर आप भी कुछ बता दो, चलो बचे हुए दो मैं बता देता हूं। एक फेमिलियरिटी थ्रेट और बचा हुआ इंटीमिडेशन थ्रेट। पांच थ्रेट्स। जो ये चीजें आप पढ़ रहे होते हो ना, इंटर में आप पढ़ रहे थे या फाइनल में आप पढ़ोगे, तो मैं आपको वो दिखा रहा हूं कि वो कंटेंट आया कहां से है। वो सारा कंटेंट आया है इस कोड ऑफ एथिक्स से। ये जो कोड ऑफ एथिक्स मैंने आपको दिखाया है, ये जो किसका इशूड है, आईसीएआई का इशूड है। तो इसके अंदर पार्ट वन में ये सब जनरल बातें लिखी गई है। Part number two, code of conduct बताया गया है for professional accountant who are in service. Part number three, code of conduct for the professional accountant in public practice, जो प्रैक्टिस के अंदर है। पार्ट फोर ए, इंडिपेंडेंस की requirement for the audit and review engagement, and part number four B, independence की requirement for other assurance engagements other than audit and review, जिसमें prospective financial information, internal control, proforma in financial information, कुछ एक्टिविटीज कवर अप होती हैं, लेटर ऑन हम स्टडी करेंगे। फिर ग्लॉसरी जिसके अंदर कुछ वर्ड्स को डिफाइन किया गया है, और फिर इफेक्टिव डेट। तो ये कोड ऑफ एथिक्स बनाया है आईसीएआई ने। जब इसके पार्ट वन पर आप जाएंगे, part one, complying with the code, fundamental principles and conceptual framework, उसके अंदर फिर सेक्शन नंबर है ये हंड्रेड, हंड्रेड टेन, हंड्रेड ट्वेंटी, फिर पार्ट टू शुरू होगा टू हंड्रेड, टू टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी, इस तरीके से चीजें दी गई है।
तो ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है after becoming a chartered accountant, इसको आपको फॉलो करना है। आपका कंडक्ट एक एथिकल कंडक्ट होना चाहिए as per this code of ethics. So इस एथिकल कंडक्ट के लिए इस कोड ऑफ एथिक्स को तैयार किया गया है। और ये बेस, इसके लिए बेस क्या था, जो internationally international ethical standard board ने बना रखा है for the professional accountant code of ethics, उसी के बेस पर आईसीएआई ने इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के लिए इस कोड ऑफ एथिक्स को तैयार किया। तो इस कोड ऑफ एथिक्स के कितने पार्ट हैं? चार पार्ट। चार पार्ट। पहला part complying with the code, fundamental principles and the conceptual framework. Part number 2, professional accountants in service. Part 3, professional accountant in public practice. Part 4A, independence की requirement for audit and review. Part 4B, independence की requirement for engagement other than audit and review. तो इस तरीके से ये डिवाइड है code of ethics. Part 1, part 2, part 3, part 4A and 4B। एक और चीज जो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, जो इस कोड ऑफ एथिक्स के अंदर ये सेक्शन बनाए गए 100, 110, 120, 200, 210, 220, 30, उनके अंदर कंटेंट दिया हुआ कैसे होगा? एक तो आपको मिलेगी इंट्रोडक्शन, दूसरे नंबर पर आपको मिलेगी उस पर्टिकुलर टॉपिक की रिक्वायरमेंट, और फिर आपको मिलेगा उसका application material, how these requirements are to be applied. Introduction, requirement and application. इस तरीके से मोस्ट ऑफ द सेक्शन इस कोड ऑफ एथिक्स के अंदर डिवाइड किए गए जी। तो अब यदि हम समरी में चलें, एक छोटी सी समरी की यदि हम बात करें, पहला टॉपिक हमारा Overview of code of ethics. ये टॉपिक आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए है, आपकी नॉलेज के लिए है। एग्जाम में इसमें से कुछ भी नहीं आएगा, कुछ भी का मतलब कुछ भी नहीं आएगा। ओवरव्यू में से जो फंडामेंटल प्रिंसिपल है वहां से ऑफ कोर्स आएगा। तो इसमें हमने दो चीजें पढ़ी हैं। एक, division of code of ethics. क्या आप बता पाएंगे कितनी डिवीजन है? जी अभी कराई है। कितने पार्ट हैं? One, two, three, four A and four B. Part one, part two, part three, four A and four B. Part one किस चीज को डील करता है? Complying with the code, fundamental principle and conceptual framework को। पार्ट टू किसको डील करता है? प्रोफेशनल अकाउंटेंट इन सर्विस को। पार्ट थ्री किसको डील करता है? Professional accountant in public practice की बात करता है। And part four A and four B independence for audit and review four A के अंदर डील किया गया है। Independence for other assurance engagement other than audit and review four B के अंदर डिस्कस किया गया है। राइट। दूसरे नंबर पर हमने बात की structure of the code of ethics. Code में किस तरीके से कॉन्सेप्ट को या टॉपिक्स को अरेंज किया गया है। Code contains sections which address specific topics.
Sections are structured as introduction, requirements, and third one, application material. तो ये मैंने आपके साथ एक इंट्रोडक्शन डिस्कस की है कोड ऑफ एथिक्स को लेकर। यही चीजें आपको इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में भी नजर आ जाएंगी। Overview of code of ethics, part 1, part 2, part 3, part 4A and 4B, glossary, introduction, requirement, application material. यही चीज आपको जो हमारी बुक है उसके अंदर भी एज सच मिलेगी। हमने अपनी बुक के अंदर कंटेंट को थोड़ा सा एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म के अंदर दिया है, टेबुलर फॉर्म में दिया है, कोशिश की गई है मैक्सिमम पॉइंट्स बनाने की, सो that आप इजीली उन पॉइंट्स को स्टडी कर सके। पैराग्राफ फॉर्म के अंदर चीजों को पढ़ना कंपैरेटिवली मुश्किल हो जाता है, बट पॉइंट्स के अंदर चीजों को पढ़ना आसान होता है। But at the same time इस चीज का ध्यान रखा गया है कि रेगुलर बैच है तो रेगुलर बैच की बुक्स के अंदर कंटेंट भी डिटेल में होना चाहिए, समराइज कंटेंट नहीं मिलेगा आपको। हाँ, समराइज कंटेंट रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको रेफरेंसर वाली बुक में मिलेगा, जिसके अंदर पूरा सिलेबस 120 चार्ट में कवर अप किया गया है, राइट। इस बुक के अंदर आपको डिटेल्ड कंटेंट मिलेगा कॉन्सेप्चुअल स्टडी के, और आपको पढ़ना भी चाहिए। आपको सिर्फ एक एग्जाम पास नहीं करना, रादर आपको इस एग्जाम के बेस पर एक प्रोफेशन में एंट्री लेनी है और प्रोफेशन के अंदर जाना है। वो प्रोफेशन आपका लाइफ लॉन्ग चलेगा, आपकी अर्निंग का माध्यम बनेगा और उस अर्निंग से ही आपकी जान पहचान बननी है। उस अर्निंग के बेस पर ही आपका इंडस्ट्री के अंदर अपने कलीग्स के बीच में एक स्टेटस बनना है। आपकी नॉलेज वही आपके स्टेटस को बनाएगी।
आपकी नॉलेज ही आपके अर्निंग को ले, के लेवल को एक से दूसरे लेवल पर लेकर जाएगी। सो, जो चीजें दी गई हैं उनको पढ़िएगा जरूर। बेशक ये चीजें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है। यदि ये फास्ट ट्रैक बैच होता तो शायद पांच मिनट के अंदर मैं इस ओवरव्यू को देकर आगे बढ़ चुका होता, ये लाइन बोलकर कि कोड ऑफ एथिक्स के अंदर पार्ट वन होता है, पार्ट टू होता है, पार्ट थ्री होता है, पार्ट फोर होता है, और कोड की स्ट्रक्चर में एक इंट्रोडक्शन होती है, रिक्वायरमेंट होती है, एप्लीकेशन मटेरियल होता है। बस बेटा ये एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं। So fast track batch exam oriented batch होते हैं, वहां पर फोकस एग्जाम का होता है, बट यहां पर फोकस रेगुलर बैच के अंदर एग्जाम तो है ही है, बट उसके साथ एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है। और एग्जाम में भी कि फास्ट ट्रैक बैच के अंदर आप चीजों को एग्जाम के लिए पढ़ते हैं, लेकिन थोड़ा सा फास्ट हो जाता है, और जब चीजों को फास्ट पढ़ोगे तो वो लर्निंग तो नहीं आ सकती जो रेगुलर बैच की होती है। तो जब आप टाइम डिवोट कर रहे हैं, अच्छी तरह से चीजों को पढ़िएगा, एंड जो नंबर है वो भी डिटेल पढ़ रहे हैं तो नंबर भी आप 80 प्लस का टारगेट बनाकर चलिएगा अपने लिए, 80 प्लस का target. Compliance with the code, section 100, जिसकी चर्चा हम करेंगे आगे जाकर। Professional accountant shall comply with the so ये जो टॉपिक है ओवरव्यू का, ये रीडिंग पर्पस के लिए है, रीड जरूर करिए, रीडिंग जरूर करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं एक टॉपिक के ऊपर जिसमें से शायद एक क्वेश्चन फ्रेम कर दिया जाए, that is fundamental principles to be followed by an accountant. Fundamental principles to be followed by an accountant. कितने हैं फंडामेंटल प्रिंसिपल्स बताइए? पांच, अभी डिस्कस किए थे।
Five principles. Exam में एक बार इसका क्वेश्चन आया हुआ भी है, वो बात अलग है कि जब बड़ा ही कोई सिंपल सा क्वेश्चन देना होता है तो दे सकते हैं, बट चांसेस बहुत कम है ऐसे सिंपल क्वेश्चन के पूछे जाने के। आपका लक बहुत ही ज्यादा अच्छा होगा तो शायद इसका क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए। पहला फंडामेंटल प्रिंसिपल इंटीग्रिटी क्या कहता है? A professional accountant should be straightforward and honest in all his professional and business relationships. Straightforward होना जरूरी है एंड ऑनेस्ट होना जरूरी है in all professional and business relationship. चाहे वो प्रोफेशनल अकाउंटेंट सर्विस में है या वो प्रोफेशनल अकाउंटेंट प्रैक्टिस में है और engaged in any other activity, किसी भी एक्टिविटी में एंगेज्ड है। तो ये दो requirement, straight forward and honesty, that is must. Second principle, objectivity. No compromise in professional and business judgment because of biasness, conflict of interest, and undue influence. कोई समझौता नहीं, नो कॉम्प्रोमाइज। किसके कारण? किसी बायसनेस, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट या अनड्यू इन्फ्लुएंस के कारण। आपकी ऑब्जेक्टिविटी बायस नहीं होनी चाहिए, और यदि ऑब्जेक्टिविटी बायस्ड हो जाती है दैट मींस आप सब्जेक्टिविटी के साथ काम कर रहे हैं, जो ठीक नहीं है बिजनेस एक्टिविटीज के लिए, प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स के लिए। Third principle, professional competence and due care. A professional accountant has a continuing duty to maintain professional knowledge and skills to ensure compliance of technical and professional standards. Maintain professional knowledge and skills किस लिए? To ensure compliance of technical and professional standard. So तीसरा प्रिंसिपल आ गया, अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल्स को एनहांस करिए so that that standard that you need to comply with, आप उसकी कंप्लायंस को इंश्योर कर सकें। And at the same time a professional accountant must act diligently, सावधानी से काम को करें, ड्यू केयर के साथ। A professional accountant shall act diligently.
तीसरा principle, fourth principle, confidentiality. Confidentiality. A professional accountant should respect confidentiality of information acquired in course of professional and business relationships. Respect the confidentiality of information acquired. Number 5, fifth and the last principle, that is professional behavior. Professional behavior. A professional accountant shall comply with all relevant laws and regulations and should avoid and should avoid any action that discredit the प्रोफेशन। तो जो पांचवा प्रिंसिपल है वो कहता है compliance with law and regulation और avoid any action that discredit किसको, हमारे प्रोफेशन। तो ये आपका एक क्वेश्चन बनता है, what are the fundamental principles to be complied by a professional accountant? 4 to 5 marks का आ सकता है। आपके पास 5 पॉइंट है, 4 मार्क्स का क्वेश्चन आए 4 पॉइंट, 5 मार्क्स का क्वेश्चन आए 5 पॉइंट्स। और एक चीज का ध्यान रखिएगा, वो क्या बहुत जरूरी है, पहले लेक्चर से ही आपको बताकर चल रहा हूं। जब आप क्वेश्चन बैंक देखेंगे या इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल, आरटीपी, एमटीपी और पास्ट एग्जाम के सुजेस्टेड आंसर्स को देखेंगे, देन तो आपको एक एक क्वेश्चन के आंसर बहुत लेंथी नजर आएंगे। एक एक डेढ़ डेढ़ पेज के भी कई जगह आपको आंसर मिलेंगे। बट एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जो वो आंसर्स दिए गए हैं वो एक सुजेस्टेड आंसर है और उसके बेसिस पर यदि आप ये सोचें अरे इतना कंटेंट लिखना पड़ेगा क्या एग्जाम में, तो इसका जवाब है नहीं। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो है 4 टू 5 मार्क्स के डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, जिसके लिए एक पॉइंट का मतलब 1 mark, 1 mark for 1 point. यदि आपने इंटीग्रिटी के अंदर ये दो कीवर्ड लिख दिए, straight forward and honest, that means आप 1 मार्क सिक्योर कर चुके हैं अपना। ऑब्जेक्टिविटी के अंदर आप कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए due to any biasness, conflict of interest and undue influence, in keyword को लिख चुके हैं तो आप एक नंबर सिक्योर कर चुके हैं अपना। सो, आपको नॉलेज एक्वायर करनी है और उसके साथ-साथ इस बात का भी ध्यान रखना है कि एग्जाम में जो ये क्वेश्चन आते हैं इनके आंसर में कितना कंटेंट आपको देना है। बहुत ज्यादा डिटेल्ड आंसर देने की आवश्यकता नहीं है। ठीक, अपने आप को इंश्योर करो कि मैंने जो ये एक पॉइंट लिखा है, क्या एग्जामिनर मुझे यहां पर एक नंबर देगा या नहीं देगा। फ्रैक्शन मार्किंग होती नहीं।
सोचिएगा, फ्रैक्शन में मार्क्स मिलते नहीं, पॉइंट फाइव या तो मिलेगा शून्य या मिलेगा वन। स्टेप वाइज मार्किंग होती है। यदि मैंने इन पांचों पॉइंट्स को इसी तरह से अपने आंसर का पार्ट बना दिया, देन मैं कह सकता हूं ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है and you will get five out of five. एक नंबर भी नहीं कट सकता। यहां पर चार नंबर देगा ही नहीं पेपर चेकर, वो आपको पूरे पांच देगा। क्या इससे ज्यादा लिखने पर वो आपको पांच में से छह दे सकता है? सोचिए, फाइव में से एट मार्क्स, फाइव में से टेन दे सकता है? नहीं दे सकता। मैक्सिमम फाइव पर उसको रुकना पड़ेगा और इतना आंसर फाइव मार्क्स के लिए सफिशिएंट है। तो ये जो रिटन प्रैक्टिस है ना, इसका ऑब्जेक्टिव ही मेरा ये होता है कि चीजें आपके माइंड में रिटेन हो जाएं और आपको आइडिया लगे कि फाइव मार्क्स में कितना लिखना है। जब आप मेन बुक में से या स्टडी मटेरियल में से कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे तो ये कॉन्सेप्ट इससे बहुत बड़े-बड़े मिल सकते हैं आपको। जब आप आरटीपी, एमटीपी या सुजेस्टेड आंसर या फिर हमारे क्वेश्चन बैंक में से आंसर्स को पढ़ेंगे, वो भी बड़े-बड़े मिलेंगे। बट क्वेश्चन है, क्या इतना याद करना है और याद कर लिया तो क्या इतना लिखना है? दोनों के जवाब है नो। ना तो इतना याद करना, दिमाग को इतना नहीं भरना, दिमाग को कॉन्सेप्ट से भरना है। ये नहीं कि हाँ चीजों को बिल्कुल याद करना है, एग्जाम में सब लिख कर आना है। नो, आपने यदि कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से पढ़ लिया, कॉन्सेप्ट को दिमाग में भर लिया, तो एग्जाम में पांच नंबर के लिए पांच पॉइंट लिखना कोई मुश्किल बात नहीं है, और वो भी यदि आपने रेगुलर प्रैक्टिस कर रखी होगी तो। ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक आ गया आपका fundamental principles to be followed by an accountant. Now अब इसी में सेक्शन हंड्रेड की बात कर लेते हैं। सेक्शन हंड्रेड किसका? सेक्शन हंड्रेड किसका? चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट का या कोड ऑफ एथिक्स का? बताइए। कोड ऑफ एथिक्स का। ठीक, जो अभी मैंने आपको कोड ऑफ एथिक्स दिखाया था, section hundred, complying with the code. थोड़ा सा मैं आपको एक बार इसी से पढ़वाता हूं। Complying with the code.
सेक्शन 110 में फंडामेंटल प्रिंसिपल्स दिए हैं पांच, integrity, objectivity, PCDC, confidentiality and professional behaviour. Section 110 आगे कहता है a professional accountant shall comply with each of the fundamental principles. इसका सबसेक्शन आगे कहता है fundamental principle establishes the standard of behavior expected of a professional accountant. Section 111 से लेकर 115 में इन पांचों फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की डिटेल दी गई है। यदि एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट एक ऐसी सिचुएशन को फेस करता है कि जहां पर एक फंडामेंटल प्रिंसिपल के कंप्लायंस के कारण दूसरे फंडामेंटल प्रिंसिपल की कंप्लायंस नहीं हो पा रही, देन क्या करे? तो ये कोड ऑफ एथिक्स कहता है you need to consult with others, you need to consult with your TCWG, institute, legal counsel. लेकिन इस कंसल्टेशन से आपकी जिम्मेदारियां to take the professional judgement to resolve the conflict कम नहीं होती। तो ये सेक्शन 110 ने डिटेल दी कंप्लायंस विद फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की, और उसके बाद फिर वो एक एक सेक्शन, एक एक प्रिंसिपल की डिटेल आ गई। सो, मैं अब आपको थोड़ा सा कोड ऑफ एथिक्स के सेक्शंस के बारे में बताता हूं, कंप्लायंस के बारे में। Compliance with the fundamental principles. अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, 4 से 6 नंबर का क्वेश्चन AUDIT के साथ साथ आपके एक और पेपर में आएगा इसका। एनी आइडिया? Any idea? इसके अलावा, AUDIT के अलावा 4 से 6 नंबर का क्वेश्चन, जी बिल्कुल एकदम बड़ा फास्ट रिप्लाई आया कृष्णा का, एफआर के पेपर में आएगा। फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के पेपर में 4 से 6 नंबर का क्वेश्चन एक सिचुएशन के बेस पर वहां पर भी पूछा जाएगा, और आपसे आईएसबी, आईएसबी में भी आ सकता है, बट एफआर के पेपर में, एफआर के पेपर में पक्का से पक्का 99.9999% क्वेश्चन आएगा वहां। एक चैप्टर है आपका वहां पर इन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स के ऊपर, और आईएसबी में तो कुछ भी आ सकता है। Compliance with the fundamental principle, section 110 of Code of ethics. A professional accountant shall comply with each of the fundamental principles. पांचों principles. If a professional accountant face a situation in which compliance of one fundamental principle conflicts with complying with other fundamental principles, he may consider consulting with others within the firm. अपनी फर्म के अंदर किसी दूसरे प्रोफेशनल अकाउंटेंट से कंसल्ट कर लें, जिस एंटिटी के साथ as a auditor, as a reviewer, as a consultant associated है, उसकी गवर्निंग बॉडी से डिस्कस कर लें। Institute of chartered accountant of India से कंसल्ट किया जा सकता है, या किसी लीगल काउंसिल से भी डिस्कशन की जा सकती है। लेकिन एक चीज ध्यान में रखिएगा जिसके ऊपर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। Note, such consultation does not relieve the accountant from responsibility to exercise professional judgment to resolve the conflict or to disassociate from the matter creating conflict. तो इस पॉइंट पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी बन सकता है। वो आपको एक सिचुएशन देगा जिसमें कहेगा यदि मैं इंटीग्रिटी पर जाता हूं तो मैं पीसीडीसी फॉलो नहीं कर पा रहा, मैं पीसीडीसी फॉलो कर रहा हूं तो मैं कॉन्फिडेंशियलिटी पर नहीं जा पा रहा, मैं कॉन्फिडेंशियलिटी फॉलो कर रहा हूं तो मैं प्रोफेशनल बिहेवियर पर नहीं जा पा रहा। तो ठीक है, ऐसी सिचुएशन में प्रोफेशनल अकाउंटेंट ने टीसीडब्ल्यूजी से कंसल्ट कर लिया और उस कंसल्टेशन के बेस पर कोई फैसला कर लिया, लेकिन वो फैसला एक प्रोफेशनल जजमेंट नहीं था टू रिजॉल्व द कंफ्लिक्ट। उस कंफ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए वो जजमेंट प्रोफेशनल नहीं थी। वो बात अलग है कि कंसल्टेशन आपने कर ली टीसीडब्ल्यूजी के साथ, तो दैट मींस आपने फंडामेंटल प्रिंसिपल्स का वायोलेशन कर दिया है। कंसल्टेशन से आपकी जिम्मेदारी खत्म नहीं हो रही एक प्रोफेशनल जजमेंट को लेने की, इस कंफ्लिक्ट को रिजॉल्व करने की। और यदि ये कंफ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं हो पा रहा, then disassociate from the matter जिसके कारण ये कंफ्लिक्ट अराइज हो रहा था। डिसएसोसिएशन करनी चाहिए, आप अपने आप को हटा लीजिए उस एसोसिएशन से। सो, ये एक टॉपिक था हमारा about the compliance with fundamental principles. तो इन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की कंप्लायंस में हमारे सामने थ्रेट्स टाइम टू टाइम आते रहते हैं। मैं आपको इसका एक छोटा सा चार्ट बनवा रहा हूं, किस तरीके से एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट का एथिकल कंडक्ट होना चाहिए यदि इस तरह का कोई कंफ्लिक्ट उसके सामने आता है तो।
Section 110 of code of ethics ये क्या कहता है? Professional accountant shall comply with each of the fundamental principles: integrity, objectivity, professional competence, due care, confidentiality and professional behavior. हाँ ईशान, डिसएसोसिएशन वाला पॉइंट अभी इस चार्ट में आ जाएगा। नाउ अब देखो, जिस एंगेजमेंट में आप काम कर रहे थे आपके सामने आया एक threat. Professional accountant identify a threat in compliance of fundamental principles. Example दे देता हूं, बड़ा ऐसा एग्जाम्पल दूंगा जो आप सबको पता है। कंपनी लॉ के अंदर एक रिक्वायरमेंट है कि जो कंपनी का ऑडिटर है वो कंपनी का ऑफिसर, कंपनी का एम्प्लॉय या ऑफिसर एम्प्लॉय का पार्टनर या एम्प्लॉय नहीं होना चाहिए, कंपनी का शेयर होल्डर नहीं होना चाहिए, कंपनी में उसकी इंडेटेडनेस नहीं होनी चाहिए एक्सीडिंग अ लिमिट, और गारंटी ना दे रखी हो, बिजनेस रिलेशनशिप ना हो, etcetera etcetera. Section 141 of the companies act 2013, right. Now audit accept कर ली and after accepting the audit he realized, जब वो काम कर चुका है एक दो महीने का, ही केम टू नो कि उसके रिलेटिव ने जिस कंपनी का वो ऑडिटर है उसके दो लाख पचास हजार रुपए फेस वैल्यू के शेयर मार्केट से खरीद लिए।
बताइए। रिलेटिव कौन? उसकी वाइफ। रिलेटिव वाइफ ने ढाई लाख फेस वैल्यू के शेयर खरीदे नहीं, इनहेरिट कर लिए, इनहेरिट कर लिए, किसी ने गिफ्ट करे, उसके बड़े दूर के रिश्तेदार, वाइफ के बड़े दूर के रिश्तेदार ने इसके नाम पर ढाई लाख फेस वैल्यू के शेयर गिफ्ट कर दिए एक ऐसी कंपनी के जिस कंपनी में मिस्टर एक्स ऑडिटर है। मिस्टर एक्स की वाइफ को शेयर मिल गए ढाई लाख के। कंपनी लॉ का क्या प्रोविजन है? रिलेटिव कितने रुपीस की शेयर होल्डिंग होल्ड कर सकते हैं रिलेटिव? हाँ जी बताएं। राइट ईशान, एक लाख रुपए फेस वैल्यू के शेयर, बिल्कुल सही। अरे नहीं अंकित, ढाई लाख नहीं बेटा, पूरे ढाई लाख नहीं, ढाई लाख तो मेरे एग्जाम्पल में है। लॉ का प्रोविजन है एक लाख का, एक लाख फेस वैल्यू के शेयर। ठीक है जी। अब क्या करे ये प्रोफेशनल अकाउंटेंट? थ्रेट आ गया। पहले तो ये बताओ, आइडेंटिफाई करो क्या थ्रेट आ गया। जी रक्षित, बिल्कुल सही, थ्रेट आ गया सर। वो थ्रेट कौन सा है? ऑब्जेक्टिविटी का। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ चुका है, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ चुका है। आपके रिलेटिव के पास शेयर्स हैं ढाई लाख रुपए के। ओके, देन क्या ये थ्रेट एक्सेप्टेबल लेवल के ऊपर है? Evaluate whether such threat is at a acceptable level. ढाई लाख के फेस वैल्यू के शेयर हैं, एक्सेप्टेबल लेवल कितना था? एक लाख का था। एक्सेप्टेबल लेवल तो एक लाख का है लॉ के अकॉर्डिंग। ओके, तो मेरे पास आ गए इसके दो जवाब, दो option. Threats are at acceptable level.
B, threats are not at a acceptable level. यदि थ्रेट्स एक्सेप्टेबल लेवल पर है तो आपको मिल गया ग्रीन सिग्नल, कंटिन्यू करिए, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यदि थ्रेट्स एक्सेप्टेबल लेवल पर नहीं है, then address the threats by number एक, एलिमिनेटिंग देम, और number two, reduce them to an acceptable level. दो ऑप्शन, या तो एलिमिनेट कर दो पूरी तरह से। यदि ये शेयर मिस्टर एक्स के पास आए होते, मिस्टर एक्स एक रुपए का शेयर नहीं रख सकता, उसको सारे बेचने पड़ेंगे। Reduce them to an acceptable level. Wife को बोले, श्रीमती जी डेढ़ लाख के शेयर बेच दो, नहीं तो मेरी AUDIT छूट जाएगी, मुझे AUDIT को डिसकंटिन्यू करना पड़ेगा। अब बात यह है, श्रीमती जी मानेंगी या नहीं मानेंगी? श्रीमती जी मान गई तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कंटिन्यू करो। बट श्रीमती जी नहीं मानी तो ईशान आप बताओ, यदि फ्यूचर में आपके साथ ये हो गया और आपकी श्रीमती जी नहीं मान रही है तो बताओ आप क्या करोगे? श्रीमती जी को छोड़ दोगे या AUDIT छोड़ दोगे? जी बेटा बताएं। हाँ, श्रीमती जी तो नहीं छोड़ेंगे, AUDIT छोड़ देंगे। तो अब मुझे बताओ ईशान, डिसएसोसिएशन वाला पॉइंट समझ में आया? आपने अपने आप को डिसएसोसिएट कर लिया इस कंफ्लिक्ट से कि या तो शेयर रख रही है वाइफ, तो ऐसी सिचुएशन में AUDIT को छोड़ना ही ज्यादा बेटर है। That is disassociation from the client. Clear?
आपका डाउट था ये डिसएसोसिएशन पॉइंट वाला। सो इधर एलिमिनेट और रिड्यूस देम कैसे किया जा सकता है? Through eliminating the circumstances that are creating the threats or applying necessary safeguards where applicable or finally decline, मना कर दो, मैं नहीं कंटिन्यू कर सकता, और ending the specific professional activity. So ये आ गया आपका compliance with the fundamental principles. किस तरीके से आपको फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की कंप्लायंस करनी है और उनकी कंप्लायंस में आपके सामने कोई थ्रेट आता है तो उस थ्रेट के ऊपर आपका क्या एक्शन होगा। तो अब इसी से मेरे पास निकल गया दूसरा टॉपिक, थ्रेट्स कितनी तरह के होते हैं? पांच तरह के होते हैं, और उन थ्रेट्स को हटाने के लिए क्या-क्या सेफगार्ड अप्लाई कर सकते हो, ये सब बातें कहां दी गई हैं? अगेन कोड ऑफ एथिक्स में दी गई हैं। तो थ्रेट्स का टॉपिक वो लेंगे अब हम ब्रेक के बाद। तो पहले जरा ये बताइए, जितना पोर्शन अभी आपको कराया क्या वो समझ में आया? जी क्लियर है? कोई डाउट?
क्योंकि अभी जो टॉपिक चल रहा है ना वो थ्योरेटिकल है थोड़ा। मेन जो इंटरेस्टिंग पार्ट है, प्रैक्टिकल है, वो कल या परसों जो भी एक या दो लेक्चर के बाद शुरू होगा। सो थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट है, थोड़ा बोरिंग हो जाता है, बट क्योंकि सिलेबस का पार्ट है और आगे जाकर प्रोफेशन में इनका कंप्लायंस जरूरी है, तो स्टार्टिंग तो यहीं से करना बनता है। All clear, no doubt, very good. चलो फिर लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद बात करेंगे थ्रेट की। 10 मिनट्स ब्रेक। हाँ जी, वेलकम बैक। चलिए जी कंटिन्यू करते हैं। टॉपिक चल रहा था हमारा कोड ऑफ एथिक्स का ओवरव्यू, जिसके अंदर हमने पांच फंडामेंटल प्रिंसिपल्स का जिक्र किया। As per section 110 of Code of Ethics, every professional accountant is required to ensure compliance with each of the five fundamental principles. और फिर उसके बाद फिर हमारे सामने टॉपिक आया कि यदि इन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की कंप्लायंस के दौरान प्रोफेशनल अकाउंटेंट किसी थ्रेट को आइडेंटिफाई करता है तो उसको क्या करना होगा। तो ये प्रोसीजर हमने सारा डिस्कस किया। अब या तो वो इन थ्रेट्स को एलिमिनेट करे या इनको रिड्यूस करे। नंबर एक, एलिमिनेटिंग द सर्कमस्टांसेस जिनके थ्रू ये थ्रेट क्रिएट हो रहा है।
नंबर दो, applying the necessary safeguards where applicable. और तीसरा है डिक्लाइनिंग और एंडिंग द एंगेजमेंट एक्टिविटी और डिसएसोसिएशन। तो अब मेरे पास जो टॉपिक निकल करके आए इन सबसे, नंबर एक, थ्रेट्स कौन से हैं, नंबर दो, कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जिनके थ्रू थ्रेट क्रिएट हो रहे थे जिनको एलिमिनेट किया जाना है, नंबर तीन, कौन से सेफगार्ड्स अप्लाई किए जा सकते हैं, और डिक्लाइनिंग तो सिंपल है, विड्रॉ कर जाओ। तो अब हमें इसी टॉपिक में तीन टॉपिक और पढ़ने हैं। थ्रेट्स कौन से हैं, देयर आफ्टर सर्कमस्टांसेस जिनके थ्रू थ्रेट क्रिएट हो रहे हैं, एंड सेफगार्ड्स जिनके थ्रू थ्रेट्स को एलिमिनेट या रिड्यूस किया जा सकता है एक्सेप्टेबल लेवल के ऊपर। तो चलिए बढ़ते हैं थ्रेट्स के ऊपर। Threats involved in compliance of fundamental principles. Threats involved. बताओ जी कितनी तरह के थ्रेट्स हैं? How many kinds of threats are? जी पांच, फाइव थ्रेट्स। नंबर एक, ये भी क्वेश्चन एक बार एग्जाम में आया हुआ है, बट आने वाले समय में मुझे उम्मीद नहीं है ऐसे डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछे जाने की, लेकिन इसके multiple choice question, application based question आ सकते हैं। सेल्फ रिव्यू थ्रेट्स, ये क्या होता है? Threats that a financial or other interest will Inappropriately influence a professional accountant judgment और बिहेवियर। एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट का फाइनेंशियल या other interest in the client organisation, यदि वो पब्लिक प्रैक्टिस में है, या इन एम्प्लॉयर फर्म यदि वो सर्विस के अंदर है। तो तो यदि एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट का अपना फाइनेंशियल या अदर इंटरेस्ट है किसी भी एंटिटी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जिसके साथ वो इधर प्रोफेशनल कैपेसिटी में या एम्प्लॉयमेंट की कैपेसिटी में एसोसिएटेड है, तो उसकी ये रिलेशनशिप फाइनेंशियल या अदर अफेक्ट करती है उसके जजमेंट को, उसके बिहेवियर। नंबर टू, ये सॉरी सेल्फ रिव्यू वर्ड गलत आ गया, self interest, this is self interest threat, self interest. Self review threat क्या है? रिव्यू मींस आप एक ऐसी चीज को एग्जामिन कर रहे हो जिसके ऊपर आपको ओपिनियन देनी है, जिस मैटर को आपने खुद क्रिएट किया था, आपने खुद उस मैटर के ऊपर काम किया था। फॉर एग्जाम्पल, एक एंटिटी ने आपको एंगेज किया कि आप हमारे अकाउंटिंग डेटा को प्रिपेयर कर दीजिए और उसके बेसिस पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बना दीजिए। ऐसी एक्टिविटी को क्या बोला जाता है, याद है? To prepare the financial statements of a client from the accounting records provided by the management. Any idea? याद आ रहा है कुछ इंटर की चीजें? An engagement in which a practitioner or a professional accountant compile the accounting data from the records, document, information provided by the management so as to prepare financial statements. याद आ रहा है जी?
राइट अंजलि, बिल्कुल सही जवाब, कंपाइलेशन एंगेजमेंट, कंपाइलेशन। तो आपको कंपाइलेशन का काम दिया गया है, आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को कंपाइल कर रहे हैं क्लाइंट के बिहाफ पर। क्या उन्हीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एग्जामिनेशन आपको करनी चाहिए? बताओ, जिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को आपने खुद कंपाइल करा है क्लाइंट के बिहाफ पर, उसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट की एग्जामिनेशन यदि आप करेंगे तो आपकी ऑब्जेक्टिविटी अफेक्ट हो रही है, आपका अपना कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, आपने खुद ही इसको तैयार किया था, आपकी ऑनेस्टी नहीं आएगी, इंटीग्रिटी भी अफेक्ट हो रही है। That is what self review threat. Threat that a professional accountant will not appropriately evaluate the results of a previous judgment made by him. Not appropriately evaluating the result of a previous judgment. Example दिया मैंने, जिस काम को आपने खुद किया है उस काम को एग्जामिन यदि आप खुद करेंगे, देन सेल्फ रिव्यू, अपने आप को जब आप रिव्यू करते हैं तो अपनी गलतियों को नहीं निकालेंगे। नंबर तीन, advocacy threats. Threats that a professional accountant will promote a client position to the extent that accountant's objectivity is compromised.
For example, dealing with the shares of client. यदि मैं किसी क्लाइंट का अंडरराइटर बन जाता हूं, किसी क्लाइंट का ब्रोकर बन जाता हूं, किसी क्लाइंट का पोर्टफोलियो मैनेज करता हूं, सोचकर बताइए, आप किसी क्लाइंट, आपका कोई क्लाइंट पब्लिक इश्यू निकाल रहा है और आपकी सीए फर्म उस क्लाइंट की अंडरराइटर बन जाती है या ब्रोकर बन जाती है, आप क्लाइंट के बारे में, उसके फाइनेंशियल्स के बारे में, उसके शेयर्स के बारे में सिर्फ और सिर्फ अच्छी बातें ही बोलोगे ना। एडवोकेट भी तो यही करता है, अपने क्लाइंट के बारे में तो कभी कोई गलत बात बोलता ही नहीं। जब आप कोर्ट में जा के केसेस देखते हैं, कोर्ट में एक एडवोकेट को यदि पता भी है कि मेरे क्लाइंट ने मर्डर किया है, तब भी वो अपने क्लाइंट को प्रोटेक्ट करता है, कहता है ये मर्डर मजबूरी में हुआ, ये हुआ, ये हुआ, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, सेल्फ डिफेंस में हुआ, व्हाटएवर इट इज, प्रमोट करता है अपने क्लाइंट के इंटरेस्ट को। तो यदि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट किसी क्लाइंट के साथ इस कैपेसिटी में एसोसिएट हो जाता है कि वो अपने क्लाइंट की पोजीशन को प्रमोट कर रहा है, इधर as a underwriter, as a broker और इन एनी अदर कैपेसिटी, तो आगे चलकर सोचिए एक साल बाद या छह महीने के बाद वो उसका ऑडिटर बन जाता है, देन क्या वो ऑब्जेक्टिवली काम कर पाएगा? उसके ऊपर इन्फ्लुएंस होगा, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होगा, बायसनेस आ रही होगी। दैट इज एडवोकेसी थ्रेट। तो कभी भी अपने आप को ऐसी पोजीशन में मत रखिए जहां पर आप एक क्लाइंट की पोजीशन को प्रमोट कर रहे हैं इस एक्सटेंट तक कि जिससे आपकी सबसीक्वेंट ऑब्जेक्टिविटी कंप्रोमाइज्ड होने का पूरा थ्रेट है, डर है। नंबर चार, familiarity threat. Threat that arises due to a long association with a client due to which a professional accountant becomes Too sympathetic to the interests of client. Long association with a client. एक क्लाइंट के साथ एक लॉन्ग एसोसिएशन। मान लीजिए आप एक क्लाइंट की AUDIT कर रहे हैं दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, दस साल, बारह साल, पंद्रह साल, बीस साल। क्या ये एसोसिएशन एक फेमिलियरिटी क्रिएट कर देगी या नहीं, एक जान पहचान, सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस, जिसके कारण आप क्लाइंट्स के इंटरेस्ट की तरफ थोड़ा सा सिंपैथी रखते हैं, सिंपैथेटिक हो जाते हैं, और ये फेमिलियरिटी, ये फेमिलियर रिलेशनशिप, ये सेंस ऑफ बॉन्डिंगनेस खतरा पैदा कर देती है। और इसको कंपनी लॉ ने रोकने की कोशिश करी है लीगल प्रोविजन बना करके। बताइए इन फ्यू एंटिटीज क्या प्रोविजन है? फेमिलियरिटी थ्रेट को रोका गया है कंपनी लॉ के अंदर in case of few entities. Section 139 subsection 2 क्या प्रोविजन है? रोटेशन ऑफ ऑडिटर का, बिल्कुल सही। Section 139 subsection 2 rotation of auditor, <clears throat> जहां पर एक इंडिविजुअल फाइव इयर्स के एक टेन्योर के बाद कूलिंग पीरियड में चला जाता है पांच साल के लिए, और एक फर्म ऑडिटर दो साल, दो टेन्योर ऑफ फाइव ईयर ईच के बाद फिर कूलिंग पीरियड में चली जाती है। Right, ten year audit by firm, rotation का प्रोविजन। तो फेमिलियरिटी थ्रेट अराइज होता है एक लॉन्ग एसोसिएशन के कारण। नंबर पांच, इंटिमिडेशन थ्रेट। इंटिमिडेशन थ्रेट, धमकी, अगले साल कंटिन्यू नहीं करेंगे, जो तुम्हारा पीरियोडिक इंक्रीमेंट होना है उसको रोक देंगे, AUDIT फीस में जो एनहांसमेंट होनी है उसको रोक देंगे, एक धमकी इधर एक्चुअल और परसीव्ड, जो आप डायरेक्ट नहीं बोल रहे लेकिन आपकी बॉडी लैंग्वेज में, आपके कंडक्ट में नजर आ रही हैं वो चीजें, धमकी देना, that might be actual और it may be observed from the conduct of a person. Threats that a professional accountant will be deterred from acting objectively because of actual or perceived pressure. Pressure है, प्रेशर एक्चुअल भी हो सकता है, डायरेक्ट धमकी, परसीव्ड कंडक्ट से रिफ्लेक्ट हो सकता है। सो, ये है थ्रेट जो एक प्रोफेशनल अकाउंटेंट फेस कर सकता है in compliance of the fundamental principles. इसके ऊपर क्वेश्चन भी आया हुआ है, मैं आपको साथ-साथ क्वेश्चन भी दिखाता हूं, दो क्वेश्चन आपको दिखाता हूं। एक तो नवंबर 22 का क्वेश्चन है ये। अच्छा, एक चीज और, आपको जो बुक मिलेगी उसके अंदर क्वेश्चन नंबर की सीक्वेंस शायद एक या दो क्वेश्चन आगे पीछे हो सकती है। अब आप पूछेंगे सर ऐसा क्यों? इसका कारण है, इसका कारण यह है बेटा कि बुक जो होती है वो पब्लिश होती है हार्ड कॉपी में साल में एक बार, बट इंस्टीट्यूट एग्जाम कंडक्ट करता है साल में दो बार, मॉक टेस्ट पेपर लेता है साल में चार बार, आरटीपी रिलीज कर देता है साल में दो बार। तो जो क्वेश्चन नए आ रहे होते हैं मैं अपने पास सॉफ्ट कॉपी में उनको ऐड कर देता हूं कि ताकि वो डिस्कस हो जाए। मैं आपको उनकी पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा जो क्वेश्चन नए ऐड हुए हैं, ठीक। और तो इस कारण से मेरे पास जो क्वेश्चन बैंक होगा उसके अंदर एक दो नंबर क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं, कुछ एक दो क्वेश्चन नए भी ऐड हो सकते हैं, और जो नए ऐड किए होंगे उनकी सॉफ्ट कॉपी आपको अवेलेबल हो जाएगी।
अब जैसे आज बैच शुरू हुआ और तीन या चार दिन के बाद पेपर होना है, तो अब वही चीज आ रही है कि हर एक पेपर के बाद या आरटीपी के बाद, एमटीपी के बाद नई बुक तो प्रिंट नहीं हो सकती। सो, जो भी क्वेश्चन नए आ रहे हैं उनकी सॉफ्ट कॉपी आपको अवेलेबल हो जाएगी। ये क्वेश्चन नवंबर 22 में आया है। The professional accountant need to observe certain fundamental principle which are covered in Code of Ethics of ICAI. Briefly explain each of the five principle which needs to be complied by the chartered accountant. ये मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया था ऑलरेडी ब्रेक से पहले। जनवरी 21 का question, explain the types of threat that may hinder auditor independence while issuing any audit report. पांच threat: self interest, self review, advocacy, familiarity and intimidation threat. तो ये दो क्वेश्चन मैंने आपके साथ डिस्कस करे, एक थ्रेट का था और एक ये फंडामेंटल प्रिंसिपल्स का। नाउ अब हमने थ्रेट तो डिस्कस कर लिया। अब जब थ्रेट डिस्कस हुआ तो auditor is required to evaluate क्या ये थ्रेट एक्सेप्टेबल लेवल के ऊपर है। यदि ये एक्सेप्टेबल लेवल पर है इट इज ओके, यदि ये एक्सेप्टेबल लेवल पर नहीं है तो इधर इसको एलिमिनेट करो या रिड्यूस करो, और उसके लिए आपको सर्कमस्टांसेस को एलिमिनेट करना होगा जिनसे ये थ्रेट क्रिएट हो रहे हैं। तो अब एक काम करते हैं, उन सर्कमस्टांसेस को स्टडी करते हैं दैट क्रिएट थ्रेट्स। ये टॉपिक हम करेंगे बुक में से, और इसमें मैं आपको कुछ होमवर्क दूंगा नोटिंग का, याद करके लिखेंगे आप।
टॉपिक है circumstances that may create threats. Threat that a professional accountant undertaking a professional service, that means professional accountant in public practice. यदि चार्टर्ड अकाउंटेंट प्रैक्टिस में है और यदि chartered accountant is undertaking a professional activity, इसका मतलब चार्टर्ड अकाउंटेंट एम्प्लॉयमेंट के अंदर है। दोनों के लिए बड़े सारे एग्जांपल्स दिए गए हैं पांचों थ्रेट के। Self interest threat, professional accountant का अपना एक डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट है in the client. For example, share holder है वो क्लाइंट का, तो शेयर होल्डर है, शेयर की वैल्यू में डिक्लाइन यदि आ जाता है देन उसका अपनी नेटवर्थ डाउन होती है, तो ये चीज उसको रोक देती है इंडिपेंडेंट वर्किंग से। प्रोफेशनल अकाउंटेंट एक लो फीस क्योट कर रहा है to obtain a new engagement. किस लिए? सिर्फ और सिर्फ एक एक्टिविटी को पाने के लिए, हां मुझे फीस मिलेगी, लेकिन वो फीस इतनी लो है कि आप प्रोफेशनली उस एंगेजमेंट को कंप्लीट ही नहीं कर सकते हो in compliance of professional and technical standard. तो क्या फायदा होगा? Professional accountant quoting a low fees to obtain a new engagement and the fees is so low that it might be difficult to perform the professional service in accordance with the applicable technical and professional standard for that price. Point number तीन, आपकी क्लाइंट के साथ बिजनेस रिलेशन है, परचेज, सेल और any other kind of business activity. आपके पास क्लाइंट की कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है जिसे आप अपने पर्सनल गेन के लिए यूज कर सकते हैं। प्रोफेशनल अकाउंटेंट ने कोई सिग्निफिकेंट एरर डिस्कवर किया when evaluating the result of a previous professional service performed by a member of the accountant firm. So, एक एरर को डिस्कवर करना ये तो काम किसने किया था? आपकी ही फर्म के किसी दूसरे मेंबर ने किया था, आपके ही फर्म के दूसरे मेंबर ने किया था पिछले साल की AUDIT, और आपको ये AUDIT में गलती पता चली। मान लो 2023-24 की AUDIT, आपकी फर्म का नाम है एक्स एंड एसोसिएट्स, इस फर्म में आपके पार्टनर एक्स ने किया था और आप 2024-25 में AUDIT कर रहे हो। आप कौन है? आप हैं वाई, अनदर पार्टनर। आपको पता चलता है एक्स ने एक गलती कर दी, लास्ट ईयर कोई बहुत बड़ी फ्रॉड एरर फाइंड आउट नहीं किया, और जबकि प्रोफेशनल तरीके से काम करते तो ये गलती पकड़ी जा सकती थी। It is a matter of negligence. आप वाई हो, क्या करोगे? डिस्क्लोज करोगे या छुपा जाओगे? चुपचाप छुपा जाओगे, क्योंकि यदि ये गलती सामने आती है आपकी फर्म के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगता है। यदि ये गलती सामने आती है तो आपकी फर्म की कंपिटेंसी पर क्वेश्चन मार्क लगता है, छुपा जाओगे। तो ये आपका अपना इंटरेस्ट है कि आपके फर्म के किसी पर्सन ने कोई काम कर रखा था और उसमें आपने गलती फाइंड आउट कर ली, तो आप इंडिपेंडेंटली काम नहीं करोगे। ये थ्रेट है आपके सामने, अपना इंटरेस्ट है आपका। सो, पहला पॉइंट डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट। दूसरा point quoting the fees as low that at such low fees performing the professional services in compliance with the professional and technical standard might be difficult. Having a close business relationship with the client. Having access to confidential information that might be used for personal gain. Discovering a significant error while evaluating the result of previous judgment services performed by a member of your firm. आगे बढ़ते हैं, सेल्फ रिव्यू। एक ऐसी सिस्टम को, डॉक्यूमेंट को, इंफॉर्मेशन को, रिकॉर्ड को, स्टेटमेंट को एग्जामिन करना जब आप उस सिस्टम, रिकॉर्ड, डॉक्यूमेंट, उनकी डेवलपमेंट से लिंक्ड थे। ईशान क्या कह रहे हैं? If he is doing business then he can not do audit. नहीं ईशान, यहां पर इफ बट है बड़े सारे। चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट का शेड्यूल वन का पार्ट नंबर वन का क्लॉज नंबर ग्यारह, इजाजत देता है एक professional chartered accountant in practice को that with the permission of council, with the permission of council आप बिजनेस एक्टिविटी में एंगेज्ड हो सकते हैं। ठीक है, क्लॉज 11 हमारे सिलेबस में भी है, पढ़ेंगे इसको आगे जाकर। तो बात हो रही है सेल्फ रिव्यू की। सेल्फ रिव्यू के अंदर क्या चीज आ गई सामने कि जहां पर आपने जो काम किया है आप उसी को खुद, आप खुद एग्जामिन कर रहे हो। प्रोफेशनल अकाउंटेंट एक एश्योरेंस रिपोर्ट दे रहा है, किस पर? Effectiveness of operation of financial system after implementing the system. System खुद ही इंप्लीमेंट किया था आपने, जिस सिस्टम की इंप्लीमेंटेशन आपने कर रखी है उस सिस्टम की इफेक्टिवनेस के ऊपर कोई एश्योरेंस रिपोर्ट आपको देनी है। आप तो कहोगे सब भला चंगा है जी, कोई दिक्कत ही नहीं, इससे बेटर फाइनेंशियल सिस्टम तो कोई हो ही नहीं सकता, यही कहोगे ना। Professional accountant having prepared the original data used to generate the record that is subject matter of assurance engagement. Accounting data आपने बनाया जिसके बेस पर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई गई और आप उसी अकाउंटिंग डेटा की और फाइनेंशियल स्टेटमेंट की AUDIT कर रहे हो। सोचो, अकाउंटिंग डेटा आपका बनाया हुआ है, आपका तैयार किया हुआ है, बुक्स ऑफ अकाउंट आपने बनवा कर दिया क्लाइंट को, तो, तो आप कहोगे अकाउंटिंग डेटा तो बिल्कुल ठीक है, कहीं पर कोई एरर नहीं है, अकाउंटिंग प्रिंसिपल बेस्ट फॉलोड हुई है, कंसिस्टेंटली फॉलोड हुई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का कंप्लायंस हुआ है, सब यही कहोगे आप तो। Self review threat, advocacy threat, promoting the interest of or shares in a client, for example as a broker, acting as an advocate on behalf of a client in any litigation or dispute with the third party. Client के को लिटिगेशन में रिप्रेजेंट कर रहे हो तो एज ए एडवोकेट काम कर रहे हो, रिप्रेजेंटेशन सर्विसेज के अंदर एज ए एडवोकेट काम करते हैं आप, जहां पर परमिसिबल है, कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर नहीं। कोर्ट में आप रिप्रेजेंट नहीं कर सकते क्योंकि वहां पर तो एलएलबी वाला ही जाएगा। एडवोकेट वर्ड सिर्फ इसलिए आया है कि क्लाइंट को रिप्रेजेंट कर रहे हो, बट ये लॉयर नहीं है कि कोर्ट ऑफ लॉ में रिप्रेजेंट करेगा क्लाइंट को। लिटिगेशन मैटर में एज ए मीडिएटर बनकर, आर्बिट्रेटर बनकर, not in court of law. Professional accountant lobbying in favour of legislation on behalf of a client. Government कोई नया लॉ ला रही है और क्लाइंट के कहने पर आप उस लॉ को सपोर्ट कर रहे हो, क्लाइंट के कहने पर कि आप इस लॉ को सपोर्ट करिए, तो डेफिनेटली क्लाइंट के कहने पर क्लाइंट की बातों को आप प्रमोट कर रहे हो, सब्सिक्वेंटली आपकी ऑब्जेक्टिविटी कंप्रोमाइज्ड हो सकती है। सो एडवोकेसी थ्रेट के कितने एग्जांपल दिए कोड ऑफ एथिक्स ने? तीन। Dealing with the shares of client, number two, appearing as an advocate on behalf of client in a matter of litigation or dispute, third one, lobbying in favor of legislation on behalf of client. But if CA goes to ITAT on behalf of client, that is okay. That is a professional activity. आप क्लाइंट को ITAT में रिप्रेजेंट करते हैं तो आप एक प्रोफेशनल एंगेजमेंट को रेंडर कर रहे हैं। और एक चीज बताइए, क्या वहां पर यदि आप ITAT में क्लाइंट को रिप्रेजेंट करते हैं तो क्या ऐसी सिचुएशन में आपको अलाउड होगा उस क्लाइंट की AUDIT सर्विसेज रेंडर करना? नहीं। What are other litigation? Other litigation जैसे पार्टनरशिप uh, फर्म है, पार्टनर्स के बीच में डिस्प्यूट है प्रॉफिट शेयरिंग को लेकर, और उन्होंने आपको अपना मीडिएटर बना दिया और आप ऑडिटर भी हो इस फर्म के, कोई भी फाइनेंशियल मैटर का litigation. Next, familiarity threat. Close और इमीडिएट फैमिली मेंबर क्लाइंट कंपनी में डायरेक्टर या ऑफिसर, फैमिली, सीधी फैमिली की बात आ गई। डायरेक्टर और ऑफिसर ऑफ द क्लाइंट और एन एम्प्लॉय इन ए पोजीशन कि वो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस डाल सकता है सब्जेक्ट मैटर के ऊपर, having recently served as engagement partner. मान लीजिए आपकी फर्म है एबीसी एंड एसोसिएट, आप पार्टनर हैं तीन, तीसरा पार्टनर रिजाइन कर गया और रिजाइन करके ज्वाइन कर ली X Y limited as a director.
और अब आपकी सीए फर्म को इस कंपनी की AUDIT मिली है। अब बताओ जान पहचान है या नहीं? आप ऑडिटर हैं ए और बी, इस कंपनी का डायरेक्टर है सी, और सी से तो हमारी पुरानी जान पहचान है, हम पार्टनर हुआ करते थे पहले। तो डायरेक्टर और ऑफिसर और एम्प्लॉय सिग्निफिकेंटली इन्फ्लुएंस कर सकता है सब्जेक्ट मैटर को because he recently served as engagement partner. Audit team member having a long association, rotation वाला पॉइंट, रोटेशन वाला पॉइंट। इंटिमिडेशन, धमकी, सीधी धमकी देना, थ्रेटनिंग फ्रॉम डिसमिसल, आपको हटा दिया जाएगा यदि आप हमारी बात से डिसएग्री करेंगे तो। प्रेशर है, जो क्लाइंट कह रहा है उसी से एग्री करिए, क्यों? क्लाइंट की ज्यादा एक्सपर्टीज है इस सब्जेक्ट मैटर के ऊपर, बट मैं सेटिस्फाई नहीं हूं, बट मुझे कहा गया बिजनेस हम चलाते हैं, मान लो हमारी बात। प्लान्ड प्रमोशन को रोक दिया जाए यदि वो गलत अकाउंटिंग ट्रीटमेंट से एग्री नहीं करता। सिग्निफिकेंट गिफ्ट जो आपने क्लाइंट से एक्सेप्ट करे थे उनको पब्लिक में डिस्क्लोज कर दिया जाएगा यदि आप हमारी गलत बात से एग्री नहीं करेंगे तो। सो, अब हमारे पास सर्कमस्टांसेस दैट क्रिएट थ्रेट, इसके अंदर दो केस आ गए। कौन कौन से? A, professional accountants in practice, B, professional accountants in service. तो अभी जो टॉपिक हमने कवर अप किया प्रोफेशनल अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस का, पहला सेल्फ रिव्यू।
Ji, why firm doing audit of client can not represent him in income tax authorities? Represent तो कर सकते हैं, बट सेम पार्टनर नहीं करना चाहिए, थ्रेट होता है। लॉ में मना नहीं है, लॉ में मना नहीं है, बट सेफगार्ड को अप्लाई करना चाहिए। सेम पार्टनर रिप्रेजेंट करेगा तो थ्रेट है। क्यों? आईटीएटी में तो आप अपने क्लाइंट के टैक्स की चोरी को वो डिस्क्लोज करोगे नहीं, कोशिश करोगे क्लाइंट का टैक्स कम से कम बने, अकाउंटिंग प्रोविजन को बेशक इधर उधर से घुमाया जाए, बट एज ए ऑडिटर तो आप ये चीजें एक्सेप्ट नहीं करोगे ना। सेल्फ रिव्यू, क्या क्या कीवर्ड थे? Direct financial interest, quoting low fees, close business relationship, access to confidential information that might be used for personal gain, discovering a significant error in a previous judgment made by another partner. अरे फिर गलती हो गई, एक वर्ड सेल्फ इंटरेस्ट का है, सेल्फ इंटरेस्ट। अच्छा, नंबर दो पर चलते हैं। Self review, self review means जो आपने काम खुद किया था उसी काम के ऊपर आपको as a examiner, as a evaluator, as a reviewer, as a auditor appoint किया गया है। इसके दो एग्जाम्पल थे, issuing assurance report on effectiveness of operation of financial system, financial system.
implemented by same person. और दूसरा, issuing assurance report on records where original data is being prepared by same person. तीसरा case, advocacy threat, dealing with shares, acting as an advocate, lobbying in favor of legislation on behalf of client. Keywords मैं आपको मेंशन करा रहा हूं। Fourth, familiarity, family member, director और ऑफिसर है क्लाइंट में, या फिर लॉन्ग एसोसिएशन विद क्लाइंट। और last, intimidation, threatened from dismissal, pressure to agree with client judgment, stopping planned promotion Making public of gifts accepted. तो ये एक समरी हमने बनाई है in case of professional accountant in practice of various circumstances जिसके थ्रू थ्रेट क्रिएट हो सकते हैं। नाउ अब आपका काम क्या है, समझ गए होंगे आप शायद। इसी तरह के सिमिलर एग्जांपल्स आपको मिलेंगे प्रोफेशनल अकाउंटेंट्स इन सर्विस के केस में। तो ये है आपका होमवर्क, आपको स्टडी करना है उन एग्जांपल्स को और स्टडी करने के बाद उसकी एक समरी आपको बनानी है। Self interest, self review, advocacy, familiarity and intimidation threat के लिए। इसका भी एक क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, एक आई थिंक शायद सबसे पहला, self interest threat and self review threat का difference. Self interest, direct financial interest, quoting a law fees, close business relationship, access to confidential information, discovering a significant error. Self review, issuing assurance report on effectiveness of operation of financial system, prepare the original data used to generate the record, that is the subject matter of assurance engagement. Chart दिखाएं, लीजिए चार्ट देखिए।
चलिए जी, तो हमारा पहला टॉपिक जो हमें करना था, थ्रेट कौन कौन से हैं। नंबर दो, एलिमिनेट कर दीजिए उन सर्कमस्टांसेस को जिनके कारण ये थ्रेट क्रिएट हो रहे थे। अब नंबर तीन, apply the necessary safeguard. अच्छा, सेल्फ इंटरेस्ट वाला पॉइंट दिखा दूं, लीजिए self interest, पांच point, direct financial interest, quoting the fees at lowest level, having a close business relationship with the client, access to the confidential information that might be used for personal gain, and discovering a significant error in the previous judgment made by the another partner of your firm. Books नहीं मिली, मिल जाएगी एक दो दिन में। कोड ऑफ एथिक्स डाउनलोड कर लेना, आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से कर लेना, करना है, छोड़ना नहीं है, ठीक है। कोड ऑफ एथिक्स में दिखाऊं, ये सब मिलेगा। ये रहे पांचों थ्रेट्स, इनके सर्कमस्टांसेस भी मिल ही जाएंगे आगे कहीं ना कहीं पर। ये रहे कोड ऑफ एथिक्स के पेज नंबर 24-25 पर है। चलो आगे बढ़ते हैं लास्ट टॉपिक के ऊपर, and that is safeguards. Safeguards to be applied to eliminate the threats. Number one, पांच सेफगार्ड हैं जो कोड ऑफ एथिक्स ने बता रखे हैं। Assigning additional time and qualified personnel to required task. It will address Dash. ये मल्टीपल चॉइस के लिए अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा टॉपिक है। Having a having an appropriate reviewer who was not a member of the team to review the work performed will address. सोचते जाइएगा नोटिंग के साथ साथ यहां पर क्या, कौन से थ्रेट का नाम आ सकता है। Third, using different partners and engagement team with separate reporting lines for non-assurance services to audit client will address dash. Number 4, involving another firm to perform or reperform part of engagement will address dash. And last, separating team when dealing with matters of Confidential nature will address dash. सोचिए और बताइए, पांच पॉइंट हैं, किस पॉइंट में कौन सा थ्रेट आ सकता है? Assigning additional time and qualified personnel to required task, जो भी काम दिया गया है उस पे क्वालिफाइड पर्सन्स को एंगेज करिए, वर्क असाइन करिए, ज्यादा टाइम डिवोट करिए। पांच थ्रेट हैं, self review, self interest, advocacy, familiarity, intimidation. और जब डायरेक्ट समझ ना आ रहा हो तो एक एक करके हटाने की कोशिश करो। ईशान, ईशान ने कहा सर इंटिमिडेशन ले लो फर्स्ट का। इंटिमिडेशन धमकी है, हमारी बात को नहीं सुनोगे तो हम तुम्हें हटा देंगे। मैं ज्यादा टाइम दे दूंगा तो क्या वो धमकी हट जाएगी? मैं अपने से अच्छा क्वालिफाइड बंदा लगा दूंगा तो क्या वो धमकी हट जाएगी? सोचो, नहीं हटेगी। तो इंटिमिडेशन तो हो गया रिजेक्ट। अब दूसरा सोचो, advocacy. Advocacy to some extent आ सकता है बट पूरी तरह से तो नहीं। चलो मैं बताता हूं, कोड ऑफ एथिक्स इसके अंदर कहता है self interest, self interest threat, जहां पर आपके डायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट हैं तो यदि आप वहां पर किसी क्वालिफाइड पर्सोनल को काम दे देते हैं, आप खुद हट जाते हैं, देन आपका वो सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट हट जाता है।
यदि आपकी बिजनेस रिलेशनशिप है क्लाइंट के साथ और आप उस काम को किसी क्वालिफाइड पर्सोनल को असाइन कर देते हैं, क्वालिफाइड पर्सोनल को, अनलेस एंड अनटिल आप उस क्वालिफाइड पर्सोनल पर अपना प्रेशर डाल रहे हो, जो डाल सकते हो, डाल सकते हो, ऐसा नहीं है कि डाल नहीं सकते, तो ऑल टुगेदर तो नहीं हट सकता थ्रेट, बट जो कोड ऑफ एथिक्स ने कॉन्सेप्ट यूज किया है इसके अंदर, उसके बेसिस पर इन्होंने सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट को लिया। दूसरे का आंसर तो बड़ा सिंपल है, क्वेश्चन पॉइंट की लाइन से ही निकल जाता है। Having an appropriate reviewer who was not a member of the review to review the work performed. Review, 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 right, बिल्कुल सही, इसका जवाब तो एकदम आ गया, self review threat. Third, using different partners and engagement team with separate reporting lines for non-assurance services to audit client. यदि फाइनेंशियल सिस्टम मैं बना रहा हूं तो उसका एग्जामिनेशन मैं नहीं करूंगा, डेटा मैं तैयार कर रहा हूं तो डेटा की एग्जामिनेशन मैं नहीं करूंगा। एश्योरेंस अलग, नॉन एश्योरेंस अलग, अलग अलग पर्सन कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो इसके अंदर कोड ऑफ एथिक्स ने लिखा सेल्फ रिव्यू थ्रेट, फिर लिखा एडवोकेसी थ्रेट। यदि आप अंडरराइटर ब्रोकिंग का काम कर भी रहे हैं, एक पार्टनर अलग करे, दूसरा पार्टनर नॉन एश्योरेंस करे, एक नॉन एश्योरेंस करे, दूसरा एश्योरेंस करे, तो एडवोकेसी भी हट जाएगी। और तीसरे नंबर पर इन्होंने इसमें फेमिलियरिटी थ्रेट भी लिख दिया। फेमिलियरिटी थ्रेट, यदि एश्योरेंस अलग पर्सन कर रहा है, नॉन एश्योरेंस अलग कर रहा है, तो फेमिलियरिटी थ्रेट के भी कम होने के चांसेस हैं।
अभी तो बात हो रही थी पार्टनर की, अब कह रहे हैं फर्म ही दूसरी ले आओ, ज्वाइंट ऑडिटर बना लो किसी को, ज्वाइंट ऑडिटर बना लो किसी को जो आपकी एंगेजमेंट का कुछ काम वो कर रही हो। एक और एक मिलकर क्या बनेंगे, दो या ग्यारह? एक और एक मिलकर दो बनाओगे, ग्यारह बनाओगे? ग्यारह। अच्छा, जब एक और एक मिलकर ग्यारह बनेंगे, दो प्रोफेशनल, तो कौन से थ्रेट्स रोके जा सकते हैं? एक और एक ग्यारह, तो कौन से थ्रेट्स रोके जा सकते हैं? ऑल थ्रेट्स, सारों को रोकने की कैपेसिटी है इसके अंदर। All self interest, self review, advocacy, familiarity, intimidation, यदि आपने किसी दूसरी फर्म को अपने साथ एंगेज कर लिया तो। And last, separating the team when dealing with the matters of confidential nature. ये वर्ड कहां आया था कॉन्फिडेंशियल वाला? Having access to confidential information, having access to confidential information कौन से थ्रेट में था? जी शुभम, ईशान, सेल्फ इंटरेस्ट में, तो आंसर भी बिल्कुल वही, सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट। अब इसके अंदर एक और चीज है, और वो क्या है? आप किसी भी पर्टिकुलर एग्जाम्पल में किसी दूसरे थ्रेट को लिंक करना चाहें तो एग्जाम्पल बनाकर लिंक किया जा सकता है, ऐसा नहीं है कि लिंक नहीं किया जा सकता। बट मैंने आपको इस टॉपिक को उस हिसाब से कराया है जैसा कोड ऑफ एथिक्स में लिखा गया है, और जो चीज कोड ऑफ एथिक्स में लिखी गई है वो किसी ना किसी ऑब्जर्वेशन के बेस पर लिखी गई होगी, और वही चीज स्टडी मटेरियल में आती है, पेपर सेटर भी वहीं से क्वेश्चन को फ्रेम करेगा। तो ऐसी सिचुएशन में आपको इन पांचों सेफगार्ड्स के अंदर जो थ्रेट्स एड्रेस हो रहा है उसी को याद रखना है, उसी को ही याद रखना है।
अदरवाइज आप कह सकते हैं कि सर पहले वाले पॉइंट के अंदर इंटिमिडेशन थ्रेट, मैं उसको प्रूव कर सकता हूं कि इंटिमिडेशन भी एड्रेस किया जा सकता है, फेमिलियरिटी थ्रेट भी एड्रेस किया जा सकता है, लेकिन क्योंकि जो हमारे पास रिलेटेड मटेरियल अवेलेबल है कोड ऑफ एथिक्स का, उसमें जो पॉइंट्स लिखे गए हैं हमें उसी के हिसाब से इसको करना। सेफगार्ड का भी क्वेश्चन आया हुआ है आई थिंक, हाँ मई 19 में। Safeguards to introduce to be introduced to ward off the threats, पांचों पॉइंट। तो एक दो तीन चार थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो मैंने आपको नोट डाउन भी करा दिए, एक सेफगार्ड का, एक self interest self review threat का, दो, तीसरे पांचों थ्रेट का, फोर्थ पांचों फंडामेंटल प्रिंसिपल का। ये चार थ्योरेटिकल क्वेश्चन है जो एग्जाम में आए हुए भी। और यही था हमारा आज का लेक्चर टॉपिक नंबर वन के ऊपर, जहां पर हमने ओवरव्यू डिस्कस किया है कोड ऑफ एथिक्स का, और चार क्वेश्चन भी इसके हमारे साथ साथ कवर। और अब आपको कोशिश करनी है कि जो चीजें आप पढ़ रहे हैं उनको मेन बुक में से, मेन बुक कौन सी, ये वाली टॉपिक को रीड जरूर करते रहिएगा। मेन बुक में आपको कंटेंट डेफिनेटली ज्यादा मिलेगा, इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में कंटेंट ज्यादा मिलेगा, बट हमें कुछ जगह पर उस कंटेंट को लिमिटेड वे में याद करना है। पढ़ना सारा है, याद करना लिमिटेड है। क्यों? मेमोरी में बहुत सारी चीजें डालोगे तो सारी चीजें तो याद नहीं रह सकती। तो अब आज का कार्यक्रम यहीं तक था। अब बताइए किसी टॉपिक में कोई डाउट, और यदि कोई डाउट नहीं है तो आज का कार्यक्रम यहीं पर समाप्त करके विदा लेते हैं और मुलाकात करेंगे कल। बताइए जी, एनी डाउट? हाँ जी, अंजलि, आकांक्षा, संस्कार, शुभम, ईशान, कृष्णा, वैदेही, वैभव, एनी डाउट?
No doubt. Intimidation पर कोई अलग सेफगार्ड नहीं है। इंटिमिडेशन के केस में सबसे बेस्ट क्या होता है? एलिमिनेशन, सॉरी, डिसएसोसिएशन। सेफगार्ड क्या लगाओगे? पुलिस कंप्लेंट। तो इंटिमिडेशन में या तो आप दूसरी फर्म को ले आओगे, एक पर्सन को धमकी देना आसान है, दो पर्सन को धमकी देना मुश्किल हो जाता है थोड़ा सा। सो अनदर फर्म को एंगेज कर लोगे तो तो इंटिमिडेशन एड्रेस हो रहा है, बट अलग से और कोई स्पेसिफिक सेफगार्ड नहीं है कि आप पुलिस कंप्लेंट कर दो, रेगुलेटरी अथॉरिटीज को कंप्लेंट कर दो। तो ऐसी सिचुएशन में तो जो हमारे पास एक चार्ट मैंने आपको बनवाया था तो उसमें तीसरा पॉइंट आ जाता है और वो आ जाता है डिक्लाइनिंग और ending the professional activity. Government को कंप्लेंट में प्रॉब्लम है ना, और वो प्रॉब्लम क्या है? कॉन्फिडेंशियलिटी। आप रिपोर्ट में कोई बात लिख देते हो ठीक है, बट अदरवाइज तो आप किसी रेगुलेटरी अथॉरिटीज को बता नहीं सकते कोई भी चीज अनलेस रिक्वायर्ड बाय लॉ और रेगुलेशन। बता सकते हो क्या? इसके आपको क्वेश्चन भी मिलेंगे आगे जाकर के आपको कोई गलतियां मिली और आपने आरओसी को बता दिया तो आपको ही गिल्टी मान लेंगे। आपके ऊपर प्रिविलेज का प्रिंसिपल अप्लाई होता है, आपको चीजें बताई जाती हैं, तो you need to give respect to the confidentiality of the information acquired in the course of professional work. And that's why government को कंप्लेंट, रेगुलेटरी अथॉरिटीज को कंप्लेंट, पुलिस को कंप्लेंट, ईडी को कंप्लेंट, सीबीआई को कंप्लेंट, आईसीएआई को कंप्लेंट, टीसीडब्ल्यूजी तक जा सकते हैं, टीसीडब्ल्यूजी तक बस। ठीक है जी, तो चलिए फिर आज का काम यहीं पर ओवर। होमवर्क में जो टॉपिक क्लास में करवाए जाएं उनको आपको मेन बुक से रीड करना है, क्वेश्चन बैंक में से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। डेली का काम डेली बेसिस पर जरूर करिएगा। ठीक है, thank you very much, good bye.